TV one के निहायत दिलचस्प ड्रामों और एंटरटेनमेंट से भरपूर शोज किसी भी वक्त देखने के लिए हमारी वेबसाइट विजिट करें या हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें।
Good morning ladies and gentlemen, मैं हूं Azfar Rehman और आप देख रहे हैं the Morning Star अपने फेवरेट चैनल TV one पे। आज का शो बहुत ही इंटरेस्टिंगली लाइंड अप है आप सबके लिए। आज के शो में आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा, बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको आज के शो में मिलेगी। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि हमारी ज़िंदगियों को इनसर्कल कर लिया है कोविड नाइन्टीन, कोरोना वायरस और अब ओमिक्रॉन है, और ये सुन सुन के हम हर वक्त परेशान रहते हैं कि क्या मुसीबत हमारे सर पड़ गई है, इससे हम कैसे छुटकारा हासिल करें। पूरी दुनिया में ट्रैवल रिस्ट्रिक्शंस को ईज़ आउट किया जा रहा है, जो इमीडिएट पीसीआर टेस्टिंग है उसको ईज़ आउट किया जा रहा है, क्योंकि दुनिया भर अब ये मान रही है कि जो पेंडेमिक है वो अब एंडेमिक बनने वाला है, यानी ख़त्म होने वाला है। इसके अंदर कितनी सच्चाई है इसकी हम इंसाइट लेंगे हमारी डॉक्टर से। हमारे साथ होंगी एक डॉक्टर, डॉक्टर उज़मा हमीद, जो कि हमें बताएंगी कि ओमिक्रॉन से बचने के लिए हमें क्या कुछ करना पड़ेगा, क्या वाकई हम एक एंडेमिक फेज़ में जाने वाले हैं, क्योंकि आज कराची का जो पॉजिटिविटी रेशो है वो 40% क्रॉस कर चुका है and that is very alarming. उसके साथ साथ हमारे साथ होंगी हमारी शेफ़ मुनीज़ा, जो कि बहुत चर्पी हैं, बड़ी अच्छी पर्सनालिटी उनकी, वो कुछ मज़ेदार सा खाना पकाएंगी। देखते हैं आज वो क्या बना रही हैं। हमारे साथ एक fitness एक्सपर्ट होंगे जो कि हमें बताएंगे कि हमें कितनी एक्सरसाइज और किस किस्म की डाइट को ज़िंदगी में इनकॉर्पोरेट करना चाहिए to stay fit and healthy. और उसके साथ साथ last but not the least हमारे साथ होंगी आप लोगों की एक फेवरेट celebrity guest, जिनके साथ हम गाएंगे, बातें करेंगे, कुछ दिल की बातें भी करेंगे और फिर खेलेंगे आपका favourite rapid fire round. So ladies and gentlemen, fasten your seat belts क्योंकि it's going to be a roller coaster ride at the Morning Star today. अपनी गर्म कॉफ़ी और गर्म चाय के मग्स को फौरन अपने हाथों में ले लीजिए क्योंकि it's going to be a very interesting morning for all of you. You are watching the Morning Star with Azfar Rehman. We are taking a short break, we'll be right back. Welcome back, ladies and gentlemen. You're watching the Morning Star and this is my favorite part of the day. मुझे सुबह के टाइम से बेइंतहा मोहब्बत है और जब मैं अपनी सुबह स्टार्ट करता हूँ तो उसमें मेरा साथ देती है मेरी Black coffee. मैं आपको तरीका बताता हूँ सबसे अच्छी ब्लैक कॉफ़ी बनाने का। आपको कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। आपने कॉफ़ी लेनी है, दो चम्मच छोटे वाले, उसको मग में डालें और फिर जब ये पानी बिल्कुल गर्म हो के बॉइलिंग हॉट हो जाए तो आप अपने कप में डालें और अपनी अमेरिकानो एंजॉय कीजिए। It's gonna give you that kick start that you need every day to have a great day. ये तो बता दिया आपको मैंने अपनी रेसिपी, लेकिन मेरे साथ इस वक्त किचन में कौन मौजूद है? Tara, the kitchen queen chef Muneeza is here. और मुनीज़ा, मैंने सुना है कि आज आप मुझे इम्प्रेस करने के लिए बिल्कुल तैयार हैं।
<laughs> अच्छा बताएं, इम्प्रेस करने की ज़रूरत है आपको?
नहीं, इम्प्रेस करने की नहीं, मुझे डिप्रेस करने की वैसे ज़रूरत होती है, बिकॉज मेरी मुझे बहुत सारे लोग ऐसे कहते हैं कि तुम्हारी पॉजिटिव एनर्जी इतनी ज़्यादा है कि तुम थोड़ा सा उसको टोन डाउन कर लिया करो।
<laughs> क्यों?
बट मुझे उड़ती उड़ती ये खबर मिली है कि आज आप मेरा फेवरेट मैक्सिकन ऑमलेट बना रही हैं।
बिल्कुल ऐसा ही है, आज आपका फेवरेट मैक्सिकन ऑमलेट बन रहा है और अब आप खा के हमें बताएंगे। आज मेरा फिर इम्तिहान है।
हाँ बिल्कुल, दूसरा इम्तिहान है आज आपका।
<laughs> दूसरा इम्तिहान
पहले में तो you actually आपने वो मुझे जो खिलाया था पहले uh, शाही टुकड़े खिलाए थे, वो खा के मैं ऐसा फंसा कि मैं यहीं फंस गया।
बिल्कुल।
<laughs> वो पता नहीं उसमें आपने क्या क्या मिलाया था, बताएं।
जादू।
जादू था ना, मुझे यकीन था।
<laughs>
इसीलिए कहते हैं कि मीठा बहुत सोच समझ के खाना चाहिए। हम एक पूरा शो इस पे भी करेंगे कि किसी ने कुछ खिला दिया तो ये हो गया। खैर anyway, you know I think we are deviating from the topic.
ओए होए।
अभी हम लोग किचन में मौजूद हैं और सुबह का टाइम है और मुझे ऐसा लगता है कि omelette is one of the best things on the menu everywhere. मुझे ऑमलेट खाना, ऑमलेट तरह तरह के बनाना बहुत पसंद है। एक दिन मैं आपको ऑमलेट बना के आप देखिएगा chef Muneeza, in utter honesty मैं आपको बता रहा हूँ, मुझे ऐसा लगता है कि मुझसे अच्छा ऑमलेट कोई नहीं बना सकता। मैं बहुत ही ज़बरदस्त ऑमलेट बनाता हूँ। आज नहीं, it's your day today, आज आपका इम्तिहान है, पहले मैं देखूंगा कि आपने कैसा बनाया।
लेकिन फिर हम तो बहुत खुशी खुशी खाएंगे आपके हाथ का ऑमलेट, एंजॉय करेंगे।
पक्का सोच लें।
नहीं तो क्या मतलब है, कोई मसला नहीं, अंडों का ही तो ऑमलेट होता है, कुछ और तो होना नहीं है उसमें, है ना?
हाँ वैसे हाँ हाँ ये बात तो है।
तो एंजॉय करेंगे। और आज हम बना रहे हैं मैक्सिकन ऑमलेट। तो बता देते हैं, ऑमलेट है तो अंडे तो लाजमी जाने हैं उसमें, ठीक है। तो हमने अंडे ले लिए यहाँ पे चार, साथ हम इसके, क्योंकि मैक्सिकन क्यूजीन है इसमें बीन्स लाजिम होते हैं, सालसा लाजिम होता है, तो सालसा का एक छोटा सा रिकैप दे दूँ, मैंने बना के रख लिया था, कुछ मुश्किल नहीं है, बहुत ही ईजी सी रेसिपी है। आपने दो टमाटर लेने हैं, एक अनियन लेना है, साथ में थोड़ा सा हरा धनिया, हरी मिर्चें आप अपने स्पाइस के हिसाब से ऐड करेंगे, ब्लैक पेपर और सॉल्ट और लेमन जूस डाल के आपने इसको चॉपर में चॉप कर लेना है। बहुत ज़्यादा ब्लेंड नहीं करना, इसका जूस नहीं बनाना, थोड़ा सा मोटा मोटा इसको रखना है। तो ये सालसा हमारा बिल्कुल तैयार हो जाएगा इस तरीके से। अच्छा, आ जाते हैं ऑमलेट की तरफ। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे फ्लेम ऑन कर दिया है। अब इसमें मैं बटर ऐड कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा मैक्सिकन क्यूजीन है तो वो हमारे जो है स्पाइसेस के हिसाब से है, क्योंकि ऑब्वियसली उसमें भी बहुत ज़्यादा स्पाइसी फूड खाया जाता है और हम लोगों को भी स्पाइसी फूड पसंद है। आपको पसंद है spicy food, है ना?
I love spicy food, लेकिन मुझे उस, उससे कहीं ज़्यादा बटर बहुत पसंद है। लेकिन डाइट की वजह से I can not eat a lot of butter, तो मैं मक्खन खाने से ज़्यादा लगाना प्रेफर करता हूँ।
अच्छा, ओहो, अच्छा।
<laughs> बट बट लेकिन मैं आपको एक जो अच्छी बात हो, ऐसा लगता है कि अगर एक अच्छा फिलिंग ऑमलेट अगर आप खा लें जो कि वो न्यूट्रिशियस भी होता है और मेरे ख्याल से फिलिंग होता है, आपको काफ़ी देर तक भूख नहीं लगती अगर सही ऑमलेट बना हुआ हो।
ये भी अच्छा है, भूख नहीं लगती है।
ले, लेकिन आज आपको पता है आजकल जो बहुत ज़्यादा डाइट कॉन्शियस लोग हैं या जो हेल्थ fitness कॉन्शियस हैं वो जर्दी नहीं खाते शेफ़ मुनीज़ा।
बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है। लेकिन मैं मेरा पर्सनली ये कहना है, मैं किसी मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ, लेकिन मैं कहती हूँ कि अल्लाह ताला ने अगर कोई चीज़ बनाई है तो आप उसको मुकम्मल ही खाएँ, वो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि उसमें ही हमारे लिए फ़ायदा है, ठीक है ना।
हम्म हम्म बिल्कुल मुकम्मल खाएं लेकिन उसको ज़्यादती में मत खाएं, क्योंकि आप चालीस अंडे खा लिए और पागल ही हो गए।
बिल्कुल, हर चीज़ को ओहो। <laughs> अच्छा, लोग बॉडी बिल्डिंग करते हैं तो वो बिल्कुल खाते हैं, मैंने सुना है, मैं कहती हूँ इतने अंडे कैसे खा सकते हैं, है ना, it's important.
हाँ, आई थिंक मसल बिल्डिंग के लिए it's important ना, प्रोटीन है ना।
लेकिन जो है मतलब वो आप कैसे खा सकते हो, मैं मैक्सिमम एक या दो खा लूँगी, बहुत है।
हाँ,
आप कितने खा सकते हैं अंडे,
आई थिंक मैं हाँ आई थिंक मैं तीन से ज़्यादा अंडे नहीं खा सकता।
है ना? तो फिर बस फिर वो कैसे खाते हैं मैं ये सोचती हूँ।
हाँ, मेरे क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि हमारा मकसद रोज़ सुबह अंडा खाना होना चाहिए, ज़िंदगी में अंडा बनना हमारा मकसद नहीं होना चाहिए <laughs> कि इतने अंडे खा लिए कि you actually turn into an egg.
ओए
I think वो ज़्यादा हमारा फोकस उस पर नहीं होना चाहिए।
बिल्कुल ऐसे ही।
बट शेफ़ मुनीज़ा, मुझे आप एक बात ये बताएं, बहुत सारे लोग हैं वो uh, इसको जो ऑमलेट है वो ज़्यादा वेल कुक नहीं करते हैं, वो कुछ लोग आई थिंक थोड़ा कच्चा छोड़ देते हैं, but I I I usually like it my omelette to be well done.
हम्म बिल्कुल।
मुझे लाल थोड़ा सा पका हुआ ऑमलेट पसंद है।
अच्छा, मेरा भी, मैं भी जो है थोड़ा, लेकिन ना थोड़ा जो सनी साइड अप है ऑमलेट तो अपनी जगह, लेकिन मैं जो रानी योक है वो मुझे बड़ी पसंद है, है ना।
हम्म हाँ, even I like it. हाँ
तो वो सनी साइड अप एग मुझे बहुत पसंद है, लेकिन ऑब्वियसली हर बंदे का अपने अपने फ्लेवर्स होते हैं, अपने टेस्ट होते हैं। अच्छा, मैं ये रेसिपी की तरफ दोबारा आते हैं, बहुत मज़े की बातें हो रही हैं आज सेट पे, और वाकई इन्होंने जो कहा था सही कहा था कि एनर्जी बहुत है, तो वो चीज़ <laughs> जो है ये पास ऑन भी कर रहे होते हैं।
हाँ
अच्छा, मैंने इसके अंदर क्या ऐड करा, मैंने इसके अंदर हाफ जो है मीडियम साइज़ जो है एक अनियन ले लिया, उसको फाइन चॉप करा, वो ऐड करा। टोमेटो लिए, फाइन चॉप किया, उसको वो ऐड करा। बीन्स मेरे पास थे रेडी, वो मैंने इसके अंदर ऐड करे, ब्लैक पेपर ऐड करा, सॉल्ट ऐड करा, बस ये हमारा रेडी है, इसको हम निकाल लेंगे।
सुनी, कैंड बीन्स थे ना?
जी, केन बीन्स है बिल्कुल, तो ये रेडी होते हैं बिल्कुल, ठीक है, ये कुकड होते हैं, तो वो हमने इसमें शामिल करे, बस इसको हम निकाल लेते हैं।
के कैंड बीन्स है,
अब हम जो है आ जाते हैं हमारे एग की तरफ कि हम उसके अंदर क्या क्या शामिल कर रहे हैं, ठीक है।
बिल्कुल।
आ, हम फ्लेम ऑन कर लेते हैं, अंडों को थोड़ा सा,
अब मुनीज़ा ये क्या चीज़ है? What's that?
ये चीज़ है, चीज़ है,
अच्छा, ये चीज़ है, वो चीज़ नहीं, वो वाकई में चीज़ है। ज़बरदस्त, क्या चीज़ है ये, क्या चीज़ है ये हम आपको बताएंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद।
चीज़ नहीं चीज़ है, वाह भाई।
कहीं मत जाएगा, स्मेलिंग फैंटास्टिक। और आई थिंक अगर आप लोग घर में मौजूद हैं और कुछ नहीं कर रहे तो टीवी का वॉल्यूम तेज़ कीजिए, अपने किचन में जाइए and make this omelette with us. You are watching the Morning Star, ladies and gentlemen, don't go anywhere, we will be right back.
देखें आप ज़रा, ये देखें। Welcome back ladies and gentlemen, you are watching the Morning Star. Azfar Rehman और शेफ मुनीज़ा आपके सामने हाजिर हैं और हम तहे दिल से आपसे माजरत ख्वाह हैं कि चूँकि ये शो हम कराची पाकिस्तान में कर रहे हैं, गैस नहीं आ रही तो अंडा नहीं बन सकता। <laughs> ये मजाक की बात ही, थैंकफुली हमारे यहाँ गैस आ रही है।
आ रही है।
अगर आपके घर में नहीं आ रही तो आप जलते कुड़ते रहें, it's fine, it's part of life. हम लोग इस वक्त बना रहे हैं मैक्सिकन ऑमलेट और सुनी जल गया, ओ my God, पक्का आपने देखे मुझे, मैंने आपसे खाने का वादा किया था, ये पकाने की आपने मुझे कहाँ डाल दिया, ये क्या करी है?
ऑमलेट कोई बात नहीं, वो आपको देख के तो नहीं जाएगा। <laughs> देखिए अब ये जो इसकी वर्थ कितनी बढ़ गई होगी, आप सोचें कि किसने बना <laughs> वो वो देखिए आपको देख के जल रहा है।
जले जले बेटा उसकी। हाँ मुझे देख के जला, मैंने कहा ना जलना कुड़ना is a part of life, वो मेरे ही आगे आ गया।
<laughs> बहुत से लोग हमें देख के जलते हैं। <laughs>
लेकिन हम लोगों ने ये ब्रेड के ऊपर थोड़ा सा बटर लगाया था।
देखिए कभी भी कोई चीज़ जल जाए ना तो आपने एडमिट नहीं करना, ये हाउस वाइफ्स के लिए अच्छा सा मशवरा है <laughs> क्योंकि जो है कभी भी नहीं करना।
<laughs>
बोले हमने इसको कलर दिया है इतना खूबसूरत सा, ये नहीं बोलना कि जल गया, और आप बता रहे हैं ऐसे ही।
आ, हाँ लेकिन ये स्वीट ब्रेड थी, this is sweet bread, sweet dough bread है ये, और इसके ऊपर हमने थोड़ा सा बटर लगा के इसको तवे पे सेक लिया बस।
<laughs> हम्म आ, सेक लिया बस, ठीक है।
हाँ
अच्छा ऑमलेट के लिए मैंने क्या किया, इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ जो है ब्लैक पेपर सॉल्ट ऐड करा है, इसको डाल दिया है हमने इसके अंदर। ये कुक हो रहा है, इसको लिड से कवर करा है ताकि ये ऊपर से भी कुक हो जाए। और इसके अंदर जो हमने ये फिलिंग तैयार करी थी ये रखेंगे, साथ में चीज़ ऐड करेंगे। मैक्सिकन ऑमलेट जो होता है, जैसे हम पाकिस्तानी है ना, सब कुछ मिला देते हैं अपने ऑमलेट में और मिक्स करके वो डाल देते हैं और बना लेते हैं। मैक्सिकन का थोड़ा सा डिफरेंस ये है कि जो है आपने इसकी फिलिंग अलग से जो है इसके ऊपर आती है, है ना, तो वो जो है इसके फ्लेवर को और एनहांस करती है और अच्छा करती है।
हाँ बिल्कुल। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि पाकिस्तानी ऑमलेट खाने का एक अलग मूड, एक अलग मेरे ख्याल से एक माइंडसेट ही अलग होता है। मेरा भी कभी कभी दिल चाहता है कि मैं आज पाकिस्तानी ऑमलेट खाऊंगा, और मैं सबको कसम खुदा की मैं आपको एक बात सच बताऊं, कभी कभी ऑमलेट बनाते हुए एक वो होता है ना, because you know you are an artist, आप क्रिएटिव होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें सोचते हैं। मैं रात के सालन की जो बोटियाँ होती है ना, मैं कभी कभी ना उनको निकाल के ऑमलेट में डाल देता हूँ।
वो ऑमलेट में यूज़ करते हैं। अच्छा वाकई ऐसी चीज़ें ना और ज़्यादा मज़े की बनती हैं। तो इसमें आपने कहा आपका कमाल है, वो रात के सालन का कमाल है।
ज़रूरी नहीं है, कभी कभी डिजास्टर डिजास्टर भी हो जाता है, कभी कभी बहुत बहुत बुरी भी बनती है। बट मुझे ऐसा लगता है कि अगर कभी आप जो तवा कीमा होता है, अगर वो रात रात भर का रखा हुआ, and if you add that to your omelette, तो I think omelette बहुत मज़े का हो जाता है।
ओए होए बहुत ज़बरदस्त। और तवा कीमा इटसेल्फ बहुत मज़ेदार बनता है और इंशाल्लाह बनाएंगे, यहाँ पे हमने अभी तक बनाया नहीं है तो अब आपके साथ बनाएंगे।
हाँ नहीं बनाया आपने, बस ठीक है, अब नेक्स्ट टाइम तवा कीमा बना रहे हैं।
बिल्कुल डन है, ठीक है, डन हो गया, ठीक है।
बट हम कोशिश ये करेंगे कि गोश्त हम खुद जो वो है गाय, उसको काट के खुद लेकर आए, <laughs> क्योंकि आपको पता है आजकल बहुत वैरायटी का गोश्त मिल रहा है।
अब <laughs> आजकल एक, अरे आजकल फिर
मुझे ऐसा लगता है कि कभी ना कभी तो शेफ मुनीज़ा आपने खाया तो होगा।
अल्लाह ना करे
<laughs> क्योंकि इतनी ज़्यादा,
खाया भी हो तो अल्लाह ना करे, अल्लाह से दुआ कर सकते हैं हम, क्योंकि अब तो खा चुके हैं, पता है ही नहीं ना तो।
क्योंकि अगर अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपकी आदतों में एक शिफ्ट आ रहा है, आप ज़्यादा बेवकूफ़ होते जा रहे हैं, आराम तलब होते जा रहे हैं, तो आप लोगों ने कोई उल्टा गोश्त ज़रूर खाया है।
ओए होए,
और
क्योंकि इन्होंने ये बात क्यों बोली, क्योंकि जो हम खाते हैं ना वो हम होते हैं।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली तो अब ये आपको you have to be careful in that.
जी।
वैसे मुझे एक बात बताएं मुनीज़ा, आप खुद ज़ाती तौर पर नाश्ते में क्या पसंद करती हैं?
मैं जो हूँ मुझे क्योंकि आपको लग भी रहा होगा मुझे पराठे बहुत पसंद हैं।
How nice, very nice.
आप एक पराठा होना चाहिए, साथ में मीठी सी चाय, मतलब मीठी मतलब मीठी होनी चाहिए वो, लेकिन प्रॉपर मीठी होनी चाहिए, बस बेहतरीन नाश्ता, अंडा हो जाए साथ में तो क्या ही बात है।
हाँ हाँ, प्रॉपर मीठी होनी चाहिए। हाँ,
लेकिन आजकल जो है कप्तान कितना टाइम हो गया मैंने पराठा नहीं खाया।
नहीं खाया? क्यों, आप डाइट कर रही हैं?
नहीं, अभी मैं डाइट पे हूँ मैं, और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने काफ़ी लूज़ भी करा है, लेकिन लग रहा है आपको वेट लूज़ करा है क्योंकि आप आए तो उसके बाद ओहो, अब आप गौर से देखिएगा।
ओह हाँ, क्या कभी मैंने आपको इतनी गौर से देखा नहीं।
<laughs> अब आप गौर से ज़रूर देखिएगा, ठीक है, मतलब ओहो।
खैर एनीवे, मतलब आप इजाज़त दे रही हैं आप इसका मतलब। Well, moving on moving on to the omelette.
हाँ, Omelette,
आप देख सकते हैं एक इस खूबसूरत ऑमलेट का एक क्लोज लुक।
बिल्कुल। ये देखिए इसके ऊपर हमने इस तरीके से इसको सारा जो है वो ऐड कर दिया जो हमने बनाया था, और जितनी जनरस फिलिंग आप करना चाहें आप कर सकते हैं।
हाँ हाँ, एग्जैक्टली। बहुत सारे लोग इसके अंदर फ्रैंकफर्टर्स भी डालते हैं, जो कि जिसको सॉसेजेस या हॉट डॉग का जो सॉसेज होता है वो कहते हैं।
बिल्कुल, वो बहुत मज़े के लगते हैं, ऐसे ही है।
अच्छा अच्छा, what cheese you are using in ये कौन?
और चेडर चीज़, चेडर चीज़, क्योंकि चेडर जो है वो इसको फ्लेवर को और एनहांस करेगा।
अच्छा, चेडर चीज़ है,
आपको पता है मोज़रेला जो है वो फ्लेवर इतना एनहांस नहीं कर रहा होता, वो लेस दे रहा होता है, एक स्ट्रेच हो रहा होता है उसमें, लेकिन जो है चेडर जो है वो जो है क्योंकि यहाँ पे गर्मी थी तो ये चीज़ थोड़ा सा मेल्ट हो गया है, तो कोई बात नहीं, हम इसको थोड़ा सा हाथ से निकाल लेते हैं।
ठीक है। हाँ
और चेडर जो है फ्लेवर को बहुत इन्हांस करता है और अच्छा भी होता है हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से।
ठीक है,
तो चीज़ हमें बिल्कुल चीज़ डेयरी प्रोडक्ट्स अपने डाइट में रखने चाहिए, क्योंकि लेकिन फिर वही बात आ जाती है कि एतदाल के साथ खाएं हर चीज़ को भी, कोई भी चीज़ इतनी ओवर ना कर लें आप कि जो है वो आपके लिए नुकसानदेह हो।
हाँ एग्जैक्टली। अब जिस तरह के आप लोग देख रहे हैं, it's it's quite a rich omelette, ये काफ़ी रिच हो गया है। इसके अंदर आपको अंडा मिल जाता है। ओ वाह, ये तो रोटी की तरह बन गया।
ये इस तरह हमने इसको कर दिया तो ये
क्या बात है मुनीज़ा, वेरी नाइस।
बहुत मज़े का हो जाएगा। ठीक है, इसको थोड़ा सा कवर भी कर देते हैं ताकि जो है हमारा चीज़ अंदर से थोड़ा सा मेल्ट हो जाए। बाकी हमारा ऑमलेट बिल्कुल रेडी है।
हाँ, लेकिन मुझे एक बात बताएं मुनीज़ा, बहुत सारे लोग ये ज़रूर जानना चाहते हैं कि ऑमलेट को कितनी आंच पे बनाना चाहिए ताकि वो रोटी वाली फील दे।
देखिए जिस तरह हमें क्योंकि ऑमलेट ऊपर से कुक करना था तो हमने इसको स्लो फ्लेम पे रखा है, लेकिन अगर आप फ्लिप करके दोनों साइड से कुक कर रहे हैं तो आप लेकिन मीडियम लो फ्लेम ही रखें, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम ना करें, क्योंकि उससे ये क्या होगा कि वो ऊपर से पक जाएगा या जल जाएगा, बीच से कच्चा रह जाता है, अक्सर लोगों का ऐसा हो जाता है।
हम्म हम्म।
तो मीडियम लो फ्लेम ही रखें तो वो ज़्यादा अच्छा है।
और कभी कभी I think वो फिनेस नहीं आ पाती। I think अगर आप ज़्यादा चमचा मारते रहे पैन में तो I think वो टूट जाता है, ब्रेक से वो एक सॉलिड नहीं रहता।
ये जो है उनके साथ होते हैं जो नया नया बना रहे होते हैं कि वो उनको बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट होती है।
हाँ, अनाड़ी, अनाड़ी शेफ्स, एक दिन हम करेंगे शो अनाड़ी शेफ्स के ऊपर।
<laughs> नहीं, ओके, फिर उसमें तो मैं नहीं होंगी ना।
हाँ क्या? नहीं नहीं, आप तो उनको लीड करेंगी ना, आप उनको आप उनको ट्रेन, you school them.
<laughs> ओके, हाँ मैं सिखा दूंगी। <laughs>
क्या मतलब? <laughs> मुनीज़ा, एक्चुअली मेरी और मुनीज़ा की बे इंतहा बेतकल्लुफ़ी, बे इंतहा दोस्ती, और मुझे ऐसा लगता है कि ज़िंदगी में आप जितनी ज़्यादा अपनी दोस्तियाँ बेतकल्लुफ़ रखेंगे उतना ज़्यादा आप खुश रहेंगे, उतनी ज़्यादा आपकी रिलेशनशिप्स स्ट्रांग होती हैं, क्योंकि एक दूसरे पे हंसना, एक दूसरे पे तनकीद करना, एक दूसरे के साथ मजाक करना और एक दूसरे का मजाक उड़ाना दोस्ती का एक बहुत अहम जुज़ होता है।
नहीं, अनाड़ी शेफ कैसे होने? अच्छी,
Ladies and gentlemen, it's time for a very tiny break. Don't go anywhere. You are watching the Morning Star. We'll be right back. Welcome back ladies and gentlemen, you are watching the Morning Star और हमारा मैक्सिकन ऑमलेट तैयार है। बताएं शेफ मुनीज़ा, ये आप क्या क्या इसके ऊपर डाल रही हैं?
बिल्कुल। इसके ऊपर मैंने चिली फ्लेक्स ऐड करे हैं। आप अगर स्पाइसी खाना पसंद है, क्योंकि मैक्सिकन है तो स्पाइसी तो होना ही चाहिए, और हमारे फ्लेवर जो है टेस्ट बड्स हैं उनको भी स्पाइसी चाहिए होता है, तो चिली फ्लेक्स ऐड करा, थोड़ा सा जो है कोरिएंडर यानी कि धनिया फाइन चॉप करके वो थोड़ा स्प्रिंकल कर दिया। और आपने ये क्या करा है ये मुझे बताएं, <laughs> नेक्स्ट टाइम मैं आपको नहीं देने वाली, आपने बहुत जुल्म करा है मेरी ब्रेड के साथ।
<laughs>
<laughs> लेकिन हाँ जी,
मैं देखिए, मैंने सिर्फ कलर ऐड किया है।
हाँ ये बात <laughs> हाउस वाइफ वाली हो गई ना।
<laughs>
देखिए हमने आपको ये सिखाया कि क्या जवाब देना है इस पे, ठीक है। तो हमने इसके ऊपर जो हमने सालसा बनाया था वो भी ऐड करा, तो अब आप आइए और टेस्ट करके बताइए हमें।
बिल्कुल, लेकिन शेफ मुनीज़ा मुझे सिर्फ एक बात ही बताएं, हम और कौन कौन सी चीज़ ऐड कर सकते हैं इसमें?
अच्छा, इसमें हम जो है आ, क्या नाम है, क्रीम चीज़ ऐड कर सकते हैं, और जैसे डाइट कॉन्शियस लोग हैं वो इसके अंदर जो है कॉटेज चीज़ भी ऐड कर सकते हैं। बाकी आप चेडर है, मोज़रेला है, वो आप ऐड कर सकते हैं। तो वो आपकी टेस्ट बड्स पे डिपेंड करता है कि आपको क्या खाना पसंद है, लेकिन वेरिएशन आप कर सकते हैं।
ओके,
और कहते हैं ना variation is the spice of life.
मेरी जितनी प्रॉपर्टी है <laughs> पहले एक वो तो वसीयत लिख दूँ ये खाने से पहले।
<laughs> क्यों?
नो नो, बट चले बिस्मिल्लाह।
Okay,
It's actually really nice because I have a lot of love for omelets and I think I should take a bite of this.
कॉम्प्लीमेंट करेगा I think.
Chef Muneeza, you're fantastic.
Thank you so much.
Guys, you must try making this omelette again. इसकी क्विकली एक मिनट में आप रेसिपी बताएं दोबारा से।
अच्छा, हमने क्या किया, फाइन चॉप अनियन लिया, फाइन चॉप टोमेटोज़ लिए, उसको हल्का सा बटर डाल के सौते किया, बहुत ज़्यादा इसको कुक नहीं करना है। उसके बाद मैंने क्या किया कि इसके अंदर बीन्स ऐड कर दी, जो केन बीन्स थे वो ऐड कर दिए। अगर आपके पास फ्रेश है आप बॉईल करके भी ऐड कर सकते हैं। उसको हमने स्टर फ्राई करा, फ्लेम बंद करा, उसको डिश आउट करा। ऑमलेट अंडे लिए चार, उनको फेंटा, उसमें काली मिर्च नमक ऐड करा, वो मैंने पैन के अंदर डाला जब और उसको कवर कर दिया। जब वो कुक हो गया ऊपर से भी, तो हमने क्या किया कि जो हमने फिलिंग तैयार की थी वो रखी, इसके ऊपर चेडर चीज़ ऐड करा, उसको फ्लिप करा एग को जो कुक हो गया था, थोड़ा सा दोबारा से वो करके चीज़ मेल्ट करा और इसको डिश आउट कर लिया। स्प्रिंकल करा चिली फ्लेक्स से और हरा धनिया एंड सालसा जो हमने बनाया था वो डाला और हमारा जो है मैक्सिकन ऑमलेट तैयार है।
अब ब्रेक पे जाएं, यहाँ पे क्या आप खड़े हुए हमें देख रहे हैं। Let's take a short break, don't go anywhere, we'll catch you in a bit. This omelette is out of this world. Thank you Chef Muneeza.
Thank you, you are welcome.
कल हम क्या बना रहे हैं जल्दी से बताएं।
कल सरप्राइज है, कल बताएंगे।
सरप्राइज है, कल की बात कल, कल की बात आज नहीं करनी चाहिए, आज सिर्फ ऑमलेट पे फोकस करें। Ladies and gentlemen, you watching the Morning Star, we'll catch you in a bit. Transformation coach. Welcome back ladies and gentlemen, you are watching the Morning Star और अब हम चलते हैं अपने सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेगमेंट की तरफ। जी हाँ, वो है fitness. अभी आपने देखा हम लोगों ने एक बहुत ही रिच चीज़ ऑमलेट खाया जो कि मैक्सिकन ऑमलेट था, जिसमें बहुत सारी चीज़ थी, बटर था, फिर हमने उसके साथ स्वीट डो ब्रेड भी खाई। लेकिन अब हम चलते हैं fitness के बाद, क्योंकि हमने अपनी गिल्टी ईटिंग सारी कर ली है, अब उसको बर्न कैसे करना है। We have the fitness transformation coach with us, Mister Sohaib Sarai. Hello Sohaib, welcome to the show.
Hi, hello. Thank you. Good to be here.
Sohaib, सबसे पहले तो मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, एज they से कि शादी का सीज़न है, हमने बहुत खा लिया था and you know we put on a few pounds और अब ये करें वो करें। एज दे से कि seventy percent of your abs and your body is made in the kitchen, यानी सबसे ज़्यादा जो fitness है वो आपकी किचन से स्टार्ट होती है, not at the gym. इस बात में कितनी सच्चाई है?
बिल्कुल सच है। पीपल इग्नोर न्यूट्रिशन, जो खुराक है, how they eat, they ignore that completely और उन पे वो वर्कआउट्स पे ज़्यादा ध्यान देते हैं। लेकिन you can not outrun a bad diet. आप जितने भी वर्कआउट करें, 600 कैलोरीज, हज़ार कैलोरीज का वर्कआउट करें, if you eating cheese omelettes every day <laughs> और फिलिंग your belly, desserts खा रहे हैं रोज़, तो वो आप वेट लूज़ नहीं कर सकते।
या या अच्छा, लेकिन बहुत सारे लोग हैं सर कि you know they actually stick to just one meal in a day, कि हमने बस आज अच्छा एक रिच ऑमलेट खा लिया, then वो आजकल का जो सबसे ज़्यादा एक फैड है, as they call it, that's intermittent fasting, कि लोग काफ़ी देर तक जिस तरह कुछ नहीं खाते हैं, you know एक फास्टिंग पीरियड में रहते हैं। Is it healthy, is it unhealthy?
तो it's how you do it. अब फैड तो नहीं है, but it becomes a fad when you only rely on that. आप सिर्फ अगर ये समझते हैं कि intermittent fasting is the solution to all your problems, तो ऐसा नहीं है।
ठीक है,
Nothing can go beyond calories in, calories out.
Okay,
Intermittent fasting में कोई जादू नहीं है, um, क्योंकि आप एक मील खा रहे हैं या दो मील खा रहे हैं या आठ घंटे की विंडो के अंदर आप खा रहे हैं, it's only a way of limiting your calories.
ठीक है, Absolutely,
अगर आप आप, आप पहले 2000 कैलोरीज खा रहे थे और उस विंडो की वजह से आठ घंटे के अंदर आप सिर्फ दो मील खा पा रहे हैं और उसमें चौदह सौ कैलोरीज आप खा रहे हैं, तो नेचुरली आपके कैलोरीज कम हुए हैं।
एग्जैक्टली.
तो there are studies के उसमें जो है ना it's good for the liver, it's good for आपके ब्लड क्लेंस हो जाते हैं, बहुत सारी चीज़ें।
But you know lot of people say कि अगर आप काफ़ी अरसे तक इंटरमिटेंट फास्टिंग करते रहते हैं तो आपका इम्यून सिस्टम बड़ा बेहतर हो जाता है।
There are studies, लेकिन अभी अभी कंफर्म नहीं हुआ, but your immune system and your health will be better if you limit your calories anyway.
हाँ हाँ, अच्छा, लेकिन आ, मुझे एक बात बताइए, जो शादी सीज़न आता है, you know this शादी फूड का एक क्रेज़ होता है, people you know tend to eat a lot during शादी, और काफ़ी सारे लोग ये कहते हैं कि शादी करने के बाद वेट बहुत बढ़ जाता है, इसमें कितनी सच्चाई है? Do you do you face these questions with your clients and all?
Absolutely. I अभी आजकल शादी सीज़न तो लोग या तो वज़न गिराने के लिए आ रहे हैं क्योंकि या to get fit because they are getting married, या तो फिर they recently got married and they packed on some kilograms, तो इसलिए वो है।
हाँ हाँ,
सच्चाई बिल्कुल है इसमें भाई, साइकोलॉजिकल भी है and it's also peer pressure. Psychological इस तरह है कि आपने now you got the girl, right, बंदा मिल गया, बंदी आ गई है, एक you let yourself loose ना आपने, हाँ आप तो कहीं नहीं जाएंगे अब तो you can relax yourself, you not worried about how you look, ये चीज़ है।
hmm, कि अब तो जीत गए बस, अब तो you have the trophy now, enjoy it. हाँ हाँ, just ease out. हाँ
You tend to relax yourself and it's good to relax for a while. लेकिन अब वज़न बढ़ता है, अब ये सवाल ये है भाई क्योंकि एंजॉय तो करना है, आपने दावतों में तो जाना है, यू अब नाराज़ हो जाएंगे मान लो फुप्पू और your चचीज़।
और कैसे, how do you skip korma and you know all these शादी? I think the शादी food is delicious.
It is delicious, but अब अब लोग करते क्या हैं ज़्यादातर, हम लोग ये करते हैं कि एनी बडी who calls us कि भाई ट्यूसडे ट्यूसडे जो है ना आपने फ़लाने के यहाँ दावत है, वेनसडे वाले दिन वहाँ जाना है, have some control, have some control over your life.
हाँ, और जाते रहते हैं।
आप उनको या तो वीकेंड्स पे रिस्ट्रिक्ट करें, वही कर सकते हैं।
ये मुझे बताना, the million dollar question is how to develop control. We are so out of control all the time, you know, when it comes to food. मेरे ख्याल से कि जब आप खाने की तरफ जाते हैं तो बहुत सारे लोग कहते हैं चलो आज खा लेता हूँ, फिर कल से you know I go on a diet, या चलो आज खा लेता हूँ, you know then फिर एक और चीज़ है Sohaib, there are people who are crazy about black coffee. एक I don't know whether it's a myth or it's true कि अगर बहुत ज़्यादा ब्लैक कॉफ़ी पिए तो वेट लॉस होता है उससे,
वेट लॉस का डायरेक्ट रिलेशनशिप नहीं है। ब्लैक कॉफ़ी से ये होता है कि भूख जो है थोड़ा सप्रेस हो जाता है, थोड़ा हो जाती है।
सप्रेस हो जाती है, ठीक है,
But then again ज़्यादा कॉफ़ी पीने से आपकी एंग्जाइटी थोड़ी बढ़ जाती है। People some people have that issue, anxiety बढ़ जाती है, एंड देन अगेन वो बूमरैंग इफेक्ट होता है and you start just eating again, जितना आपने रिस्ट्रिक्ट किया है वो होता है।
Anxiety issue. Eating then.
So again there is no magic pill. Coffee will suppress आपके cravings, it's a better option, lesser evil जो कहते हैं।
ठीक है, ठीक है।
But coming back to your question कि भाई वो कंट्रोल कैसे करते हैं, again it's how you it's how you balance your meals. So what we do at home, me and my wife, हम ये करते हैं, and I'll give you an example. If we receive a मिठाई का डब्बा <clears throat> तो वो तो हम खाते रहेंगे, it's it's in front, it's in the it's in the fridge, it's there, वो तो आ चुका है।
हाँ, वो तो आ चुका है, वो तो आ चुका है घर पे।
So what we do is we distribute. हम अपने लिए एक एक सिटिंग के लिए हम अपने लिए बचा लेंगे, and we'll give it to my brother's house और इधर उधर बांट देंगे।
others,
We never keep anything in stock. We will have it for one sitting, and then we have days. Weekend में हम पूरा दिन नहीं, चीट डे नहीं करते, we'll do a cheat meal.
ठीक है।
So we'll go out on a Saturday for the kids for one meal. उस टाइम हम खा लेंगे। Desserts हम we don't do desserts more than twice a week. So this is how you manage. इसमें इसमें control नहीं है, it's just how you you know manage your day.
but but Sohaib, मुझे एक बात ही बताए जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। Lot of people you know who are into healthy eating, क्योंकि आजकल बहुत सारे लोग कॉन्शियस हो गए, you know people are very very fitness conscious these days. मैं इस तरह के लोगों को जानता हूँ जो अब बिल्कुल भी वाइट शुगर नहीं खाते हैं और वो कहते हैं कि उससे बहुत फ़र्क पड़ता है। एक तो एक मेरे मुझे लगता है कि you know there is a stigma attached with being overweight and fat, और एक ऑब्सेशन है लोगों को पतले होने का, जिसके अंदर वो नहीं होता कि you know that you are healthy, you are going to the gym, you have muscle mass or not, but they just want to be skinny and thin. और उनको लगता है कि अगर आप स्किनी और पतले हैं तो you will be accepted और probably you look nicer.
Yeah,
You got to face, you do you face that with your clients and all?
uh, I do, and I try to talk them out of it. Um, वो अपना सेल्फ इमेज जो है अपने वेट से एसोसिएट करते हैं। That's very unhealthy. And a lot of these people, जो मैं लोगों को बताता हूँ कि अगर even people who are skinny, it's not easy to maintain that, and they are going through a tough time as well. It's it's, it's mentally, it's it's uh, it's a burden to be that skinny.
Course.
You're always uh, tired, exhausted, and you in a bad mood.
And in a bad mood. And if you're not eating what you like, I think जो आप खाना चाह रहे हो खा नहीं पा रहे, I think आप बुरे मूड में रहते हैं।
Yeah, right.
Ladies and gentlemen, it's time for a very tiny break. You're watching the Morning Star. Break के बाद सोहेब बताएंगे कि वो कौन सी छोटी छोटी एक्सरसाइजेज जो कि आप अपनी डेली लाइफ में इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं and you can stay fit. Don't go anywhere, we'll be right back.
Welcome back, ladies and gentlemen. You're watching the Morning Star. We are with the fitness transformation coach, Mr. Sohaib Sarai, जो कि हमें बता रहे हैं कि आप फिट और गुड किस तरह देख सकते हैं। सोहेब, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, वो ये है कि बहुत लोग ये समझते हैं कि अगर हमने सिर्फ वॉक कर ली आधा घंटा तो हम सही हो जाएंगे और फिर घर जाके वो दोबारा से कुलचे और पराठे और रोटियां तोड़ना शुरू हो जाते हैं। इसमें कितनी सच्चाई है और ये क्या हमें करना क्या चाहिए to stay fit all the way? You know, some little exercise that you know we can incorporate in our daily lives.
Walk बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन उसको सही तरह से यूटिलाइज़ नहीं करते लोग। The same thing जैसे आपने कहा, वॉक करेंगे thirty minutes but they still go back to their eating habits, वो वैसे खाएंगे। You can know कि अगर वो आपके लिए वो वॉक काफ़ी है या नहीं। It's not
But what is the right walk also? क्योंकि I've seen people जो कि बात करते हुए सिर्फ ढीले ढीले चल रहे होते हैं कि हाँ क्या हुआ, और उसमें वो एक घंटा बता के आ जाता है। You know, they think हमने एक घंटे वॉक की है,
right, you have to break a sweat. आपकी सांस जो है ना फूलना चाहिए, या you you know you walk faster.
चढ़नी चाहिए।
अब ऑब्वियसली आप डेली डैली करेंगे, आप ऐसे ही चलेंगे, स्लो वॉक करेंगे तो it's not gonna affect. You need an hour.
हम्म,
वही एफर्ट अगर आप उसको और तेज़ वॉक करें and you bring it down to thirty minutes will be enough.
Okay,
But then you see people don't know how to measure their progress. उनको आता नहीं है कि क्या चीज़ काम कर रहा है, क्या चीज़ नहीं काम कर रहा है। Walk is really good. I am I am there are people who can not exercise. वो मेरे पास आते हैं जिम में, वो नहीं कर सकते, स्क्वाट्स नहीं कर सकते, पुशअप्स नहीं कर सकते, तो I I give them a meal plan. बहुत सारे ऑप्शन हैं, it's not a very strict plan, but then I tell them to walk as much as you can. When they drop at least 8 to 10 kilos, their knees feel better, they feel that they can move better. फिर हम जिम में काम करते हैं। तो walks are very useful. ये है कि you must know कि अच्छा मैंने 30 मिनट मैंने कर लिया है वॉक, नाउ मैंने इतना खा लिया, दो रोटी, I am still on the same, तो आप दो रोटी के बजाय एक रोटी कर लें, राइट?
ठीक है।
दो हेल्पिंग्स आपने, दो चावल की प्लेट आपने खाया, आप उसको डेढ़ करें, and maybe increase your walk to 40 minutes or 45 minutes and then see after a week कि आपने एक पाउंड गिराया या आपने एक पाउंड इंक्रीज किया है। This is how you,
काफ़ी लोग ये भी करते हैं सोहेब, वो अपनी जो घर में प्लेट्स का साइज़ है वो मुस्तकिल छोटा कर देते हैं, you know they fill it up, you know, ताकि वो छोटी प्लेट जब आप भर लेते हो तो वो क्वांटिटी ऑटोमेटिकली थोड़ी कम हो जाती है।
yeah,
लेकिन जब वो आप जो वॉक की बात कर रहे हैं, you know it has to be walk, आप फोकस्ड वॉक करना बहुत ज़रूरी है कि जब आप वॉक करें तो आप फ़ोन पे बात ना कर रहे हो, म्यूज़िक सुने और उस पेस पे तेज़ वॉक करें so that you sweat it out और आपका थोड़ा हार्ट रेट बढ़े।
बिल्कुल,
Am I right?
Absolutely.
अच्छा, what about the first exercise that you can take up without any weights and all घर के अंदर?
Um, compound exercises, uh, body weight exercises घर पे, these are all useful.
ठीक है,
But I um, I always promote exercises in the, मतलब वो exercises जो आप safely कर सकें, um, क्योंकि कोई फ़ायदा नहीं है अगर आप अपने आप को इंजर करें तो ऑब्वियसली फिर आप वर्कआउट नहीं कर पाएंगे ना, again you are not working out.
ठीक है,
तो पुशअप्स हैं, स्क्वाट्स हैं, दे बेतहाशा वीडियोस हैं यूट्यूब पे, आप गुड instructions over there. आप उसको फॉलो करें। पहले my advice to people is कोई भी एक्सरसाइज उठाएं, यूट्यूब पे देखें, but see the basic ones.
हम्म
Look for pushups, look for squats, look for lunges, look for jumping jacks. सही तरीका उसका समझ लें and then try to do it.
Okay.
तो it doesn't matter कि पचास करने हैं या सौ करने हैं स्क्वाट्स, नहीं, you
लेकिन मेरे ख्याल से एक डेजिग्नेटेड टाइम एक दिन का होना चाहिए।
twenty minutes,
20 minutes daily you have to give yourself, right? अच्छा, do you think meditation and you know जो मेडिटेट लोग करते हैं, ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस करते हैं, उसको ऑल्टरनेटिवली लाइफ में इनकॉर्पोरेट करें, या do you think वो उसका टाइम अलहदा होना चाहिए इस एक्सरसाइज से?
twenty minutes. Yeah. Meditation and deep breathing is an entirely different metabolic process.
hmm हाँ, different thing, ठीक है।
वो आपकी मेंटल पीस के लिए है, आपके फोकस के लिए है।
हम्म हाँ, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं, you know they confuse these two.
It's how you, yeah.
उनको लगता है कि हम आधा घंटा मेडिटेट करते हैं तो this is you know all done, it's a part of yoga and yoga helps you to lose weight and all.
Yoga, if it depends how hard it is for you.
ठीक है,
For a person, if you do yoga, uh, you won't even break a sweat. आपको बहुत आसानी से करें, आप तीस मिनट भी करें, इट्स इतना वो नहीं है।
हाँ बिल्कुल। हम्म
But for a person yoga उसके लिए न्यू है and he is really making an effort, तो उसके लिए वेट लॉस एक हद तक होगा।
हम्म Okay,
It it will help him lose weight because he is burning calories, it's a new stimulus.
हम्म
तो it depends uh, कि uh, वो योगा वो नॉविस लेवल है या वो ऑलरेडी he is done yoga, तो योगा डज हेल्प।
हम्म
Uh, मेरे पास क्लाइंट्स आता है, I usually combine, I tell them to take up a yoga class for three days and come to me for three days.
Okay,
That gives them uh, a balance of uh, some weight training, some muscle density and some flexibility as well.
ठीक है, ठीक है।
ये आगे जाके help करता है so that we can do more complicated exercises. So yoga is good for flexibility, uh, functional fitness. It'll make you move better without,
But in for body transformation, you need 20 minutes every day of somewhat of a vigorous workout that suits your body and your health.
right? And, and less of this exercise, less, less of this exercise.
हाँ, and less exercise, <laughs> जो कि बहुत मुश्किल है, मुझे लगता है काफ़ी मुश्किल है।
Yeah.
But Sohaib, thank you very much for joining us today.
Welcome.
I am sure काफ़ी लोगों को बड़ी मदद मिली होगी, क्योंकि fitness एक ऐसी चीज़ है जो कि आपको रोज़ करनी है, you can not skip it. Sohaib हमें अगले शो में फिर ज्वाइन करेंगे, इनसे और बातें अगर आप पूछना चाहते हैं, you can always reach out to us on our emails, on our Instagram. Thank you very much.
Thank you.
We're taking a short break. You're watching The Morning Star, ladies and gentlemen. We'll be right back. Welcome back, ladies and gentlemen. You're watching The Morning Star. ज़िंदगी के उतार चढ़ाव में हम लोग कभी कभी ये भूल जाते हैं that we are encircled with a pandemic these days. जी हाँ, हम लोगों ने सोचा ज़िंदगी में कभी भी नहीं था कि इस तरह की एक बीमारी आएगी जो कि ज़िंदगी को बिल्कुल तबाही की तरफ ले जाएगी, इतनी ज़्यादा कैलामिटीज़ होने लगेंगी ऑल ओवर the world.
इसी बारे में आज हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है हमारी बड़ी ज़बरदस्त डॉक्टर साहिबा हैं, डॉक्टर उज़मा हमीद साहिबा। Welcome doctor साहिबा टू the Morning Star.
अस्सलाम वालेकुम।
कैसे हैं आप?
अल्हम्दुलिल्लाह, I am fine. आप कैसे हैं?
बिल्कुल ठीक डॉक्टर साहिबा। कभी डेल्टा, कभी ओमिक्रोन, कभी हु, कभी हु, मतलब व्हाट्स गोइंग ऑन, ये क्या चल रहा है, मैं तो समझ से बाहर है।
देखिए, कोई भी वायरस आता है ना या कोई इस तरह की पैंडमिक होती है तो वायरस अपनी शक्ल तब्दील कर कर के आता है, तो उसके अकॉर्डिंगली हमने उसको नाम दिए। जैसे पहले आया था कोविड नाइन्टीन का कहा, क्योंकि वायरस तो ये एग्जिस्ट करता था, लेकिन इसकी दो तीन इस तरह की जो है पेंडेमिक जो है वो आई थी।
एब्सोल्युटली।
पेंडेमिक तो नहीं कहेंगे इसको, एक जैसे यूएई के अंदर हुई थी, मिडल ईस्ट के अंदर हुई थी, इस तरह की थी, लेकिन वहाँ पे इसको काबू पा लिया गया था।
लेकिन डॉक्टर साहब, काफ़ी सारे लोग इस तरह भी कहते हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है कि इतनी दूर एक वायरस आया और उसने पूरी दुनिया में ही अपना झंडा गाड़ दिया।
हम्म देखिए, अगर हम बहुत ज़्यादा पास्ट में जाते हैं तो चिकन पॉक्स था, स्मॉल पॉक्स था, उसने भी पैंडमिक ऐसी ही की थी। देखिए, मेनली होता क्या है, एक जगह से दूसरी जगह कैसे मुंतकिल होता है? जब बंदा ट्रैवलिंग कर रहा होता है, एक बंदा कैरियर होता है जो एक जगह से दूसरी जगह लेके जा रहा है ना।
बिल्कुल। हम्म।
इसी तरह से फर्स्ट हम जो कोविड नाइन्टीन का केस था वुहान के अंदर ये हुआ था, फिर वुहान से वो आहिस्ता आहिस्ता दूसरे ममालिक में गया। वो क्या था कि ट्रैवल हिस्ट्री थी। इसी तरह से हुकूमत ने या एक बड़े उसके पैमाने के ऊपर ट्रैवल को जब हमने कंट्रोल किया तो ये थोड़ा सा बेहतर होना शुरू हुआ। जब हम लॉकडाउन की तरफ गए तो चीज़ें थोड़ी सी बेहतर होना शुरू हुई। फिर हमने इसकी प्रिवेंशन बताई थी कि हमने किस तरह से इसको प्रिवेंट करना है, किस तरह से इसको बचा जा सकता है, ये सारी चीज़ें फिर हमने उसके अकॉर्डिंगली की थी।
एब्सोल्युटली। इसी तरह डॉक्टर साहब, फिर डेल्टा आया था, डेल्टा ने इतनी तबाही फैलाई ऑल ओवर, लेकिन अभी जो ओमिक्रोन है, ओमिक्रोन इस वक्त सबसे ज़्यादा प्रिवेलेंट है, बहुत सारे लोगों को हो भी रहा है।
हम्म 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 हम्म
मतलब इतने ज़्यादा मैं अपनी क्लोज एनवायरनमेंट में जितने भी दोस्तों को जानता हूँ, आजकल सभी लोग इन्फेक्टेड हैं, लेकिन थैंकफुली वो इतना सिवियर नहीं है।
हम्म जी हम्म
आप मुझे बताएं कि ओमिक्रोन के बारे में, बेसिकली ओमिक्रोन कितनी जल्दी, कितना कंटेजियस है, कितनी जल्दी लोग उसको लोगों को लग जाता है?
हम्म अच्छा देखिए सर, जो ओमिक्रॉन का अगर हम डेल्टा से कंपैरिजन करें, अब तक की जो रिसर्च सामने आई है इसकी सिवियरिटी थोड़ी सी कम है, लेकिन जो ट्रांसमिशन है ना इसकी बहुत ज़्यादा है।
कम है। हम्म।
यानी कि बहुत जल्दी ये, फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पे किसी एक बंदे को, वो जहाँ पे जितने लोग होंगे वो हमसे जो जो कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। अब इसमें सिवियरिटी है कि हॉस्पिटलाइजेशन इतनी नहीं है, लेकिन क्योंकि फैल रहा है, आइसोलेशन हमें करनी पड़ेगी, ये एक चीज़ है उसके अंदर।
हम्म। लेकिन डॉक्टर साहब, जो जो कहा जा रहा था कि अगर आप वैक्सीन लगवा लेंगे so then you are safe, फिर आपको इतना होगा नहीं, लेकिन मेरे जो जानने वाले हैं जो फुली वैक्सीनेटेड हैं उनको भी ओमिक्रोन हुआ है, एंड you know वो लोग काफ़ी ज़्यादा, but it wasn't that easy for them, मतलब
हम्म अच्छा, एक चीज़ जो सब लोगों ने की एक गलत ली थी वो था कि वैक्सीन जब लगवा लेंगे तो हमें ये वायरस कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकता।
आज़ाद हो जाएंगे। हाँ,
देखिए, वैक्सीन का मतलब ये है कि आपको वो उसकी सिवियरिटी से बचाएगा, still you are बेसिकली आप उसको कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि आपने वैक्सीन लगा ली now you are safe कि आप उसको हो ही नहीं सकता, ऐसा नहीं है।
हम्म आज़ाद हो गए, हाँ। हम्म
आपको वैक्सीन लगाने के बाद भी अपनी प्रिवेंशंस नहीं छोड़नी, वही हाथ धोना, वही मास्क पहनना, वही डिस्टेंस रखना, ये तो हमने है।
हम्म
और अब अब देखें, अब हमारी ज़िंदगी के अंदर ये रच बस बस चुका है, ठीक है।
प्लीज़ ये मत कह डॉक्टर साहब, मेरा बहुत दिल टूटता है ये जान के कि ये रच बस चुका है।
नहीं देखिए, ये देखिए, इस चीज़ को हमें एक्सेप्ट करना पड़ेगा। ये अब हमारी ज़िंदगी में है, इसके साथ हमने ज़िंदगी गुजारनी है।
बिल्कुल हाँ,
हम नहीं हमें नहीं पता भी कितने वेरिएंट्स इसमें आने हैं, ठीक है।
आप बिल्कुल सही कह रही हैं डॉक्टर साहब। Adding one thing to this, बहुत सारे लोग इस तरह भी कर रहे होते हैं, कभी मुझे सुनने में इस तरह आ रहा होता है कि यार मास्क लगाते हैं तो हमारा दम घुट जाता है, अरे मास्क कौन लगाएगा, ये तो एक अमेरिकन या किसी और मुल्क का एक प्रोपेगेंडा है, या वायरस एग्जिस्ट ही नहीं करता।
हम्म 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 हम्म
आपको पता है एक पूरी एक ब्रिगेड है लोगों की जो समझते हैं कि वायरस है ही नहीं, और वो कहते हैं कि जो हम लोग वैक्सीनेशन अभी करवा रहे हैं, जो वैक्सीन लगवा रहे हैं, उस वो एक बहुत बड़ा एक कोई एक क्या कहते हैं गैंग है जो हमें फंसाना चाहता है।
बिल्कुल है ही नहीं, बिल्कुल बिल्कुल। एक कॉन्स्पिरेसी थ्योरी है जिसमें लोग बिल्कुल हम्म हम्म हम्म
You know no very honestly, अगर आप कभी कुछ मैं शोज देख रहा होता हूँ यूट्यूब जो कि अवाम से बातें कर रहे होते हैं, हर तरह की थियोरीज सामने लोग अपनी खुद ही बनाई हुई आगे ले आते हैं।
हम्म हम्म हम्म
बट मैं आप लोगों की बड़े मज़े की बातें बताऊं, मैं जिस तरह आप लोग जानते हैं एक्टिंग करता हूं, आप लोग बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ऑफिस जॉब्स कर रहे होते हैं, it's quite easy for people working at office कि वो लगा सके मास्क को प्रिवेंशन करके। हमें तो मास्क लगा ही नहीं सकते ड्रामा की शूट करते हुए, you know we are actually working like front liners.
अच्छा, एक चीज़ जो मास्क की है ना, फॉर एग्जांपल मास्क का ये नहीं कि आपने 24 घंटे पहनना है, आपने मास्क को कहाँ पहनना है, जहाँ आप बहुत ज़्यादा गैदरिंग है। फॉर एग्जांपल अभी हम यहाँ सेट पे बैठे हुए हैं, लेकिन हम एक सेफ डिस्टेंस पे हैं, ठीक है, हमने मास्क को भी ऑफ किया हुआ है, लेकिन जब हम बहुत क्राउडेड हो जाएं, हमारा डिस्टेंस दो मीटर से कम हो जाए, तो हमें उस वक्त मास्क पहनना है, ठीक है, और मास्क को प्रॉपर पहनना है, क्योंकि बार बार अगर आप मास्क पहने रहेंगे वो भी हमारे एक हाइपोवेंटिलेशन हो सकती है, तो हमें मास्क थोड़ा सा ऑफ करना पड़ता है ताकि हमारी प्रॉपर से कोई सफोकेशन या इस तरह की चीज़ ना हो।
ठीक है, ठीक है, हम्म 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 अच्छा, ठीक है, ठीक है,
और अगर आपको लगता है कि कोई नज़ला ज़ुकाम खांसी बुखार है, तो आपको खुद ही ये अवॉइड करना चाहिए कि हम इस तरह की गैदरिंग्स में, पब्लिक गैदरिंग्स में नहीं जाएँ।
ठीक है। But doctor साहब, how to differentiate between a normal flu and Omicron?
hmm देखिए, अभी राइट now जब तक कोई चीज़ डायग्नोज नहीं हो जाती ना, हम उसको ओमिक्रॉन ही या उसको कोरोना वायरस लें, अनटिल अनलेस कि ये प्रूवन ना हो जाए कि ये भाई फ्लू है, सीजनल फ्लू है या कोई वायरल, कोई दूसरा वायरस है, तो आपने या तो आप आइसोलेट हो जाएं, दो चार रोज़ के अंदर सेटल हो जाएं, फिर आप अपनी रूटीन लाइफ को जो कंटिन्यू कर सकते हैं।
हम्म हम्म ठीक है, ठीक है, हम्म हम्म
अदरवाइज़ देखिए, ये तो हमारे ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी, हमें पता चल गया है और हम जान पूछ के, फॉर एग्जांपल मेरी इम्यूनिटी अच्छी है और मैं बाहर जाती हूँ, लेकिन मेरे इर्द गिर्द जो बच्चे और बुज़ुर्ग हैं, हम उनको नुकसान पहुंचा सकते हैं, तो हमें थोड़ा सा इसका ख्याल रखना चाहिए।
हाँ, उनकी एब्सोल्युटली बिल्कुल सही कह रही हैं डॉक्टर साहब। उसके साथ साथ मुझे ऐसा लगता है कि एक छोटे से ब्रेक पे हम लोग जाने वाले हैं, लेकिन ब्रेक के बाद हम एक बड़ा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट डिस्कस करेंगे डॉक्टर साहिबा से। ओमिक्रॉन कोविड नाइन्टीन की वजह से बहुत ज़्यादा साइकोलॉजिकल इफेक्ट्स भी लोगों को होने लगे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
लोगों को ये हर वक्त लग रहा होता है मेरा सांस बंद हो रहा है, मुझे क्या टेस्ट नहीं आ रहा, क्या मुझे स्मेल नहीं आ रही।
हम्म हम्म।
इस बारे में हम बात करेंगे। लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, कहीं मत जाएगा। You are watching the Morning Star, will be right back.
Welcome back ladies and gentlemen, you watching the Morning Star. हमारे साथ डॉक्टर मौजूद हैं। हम आज डिस्कस कर रहे हैं ओमिक्रॉन और कोविड 19 के जो साइकोलॉजिकल इफेक्ट्स लोगों पे होने लगे हैं। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो I would like to discuss, you know, जो मैं ब्रेक पे जाने से पहले कह रहा था कि एक लॉन्ग लास्टिंग इफेक्ट इसका बहुत ज़्यादा हो गया है और I think वो इफेक्ट आपकी साइकोलॉजी पे भी काफ़ी असर अंदाज कर रहा है।
हम्म।
हर वक्त लोगों को लगता रहता है, मैं काफ़ी तरह के लोगों को जानता हूँ and even I get to encounter them also in real life, जो कि मिनट मिनट पे टेस्ट करा रहे हैं, मिनट मिनट पे चीज़ों का जायका चेक कर रहे हैं कि यार जायका आ रहा है नहीं आ रहा।
हम्म।
डॉक्टर साहब, आपको क्या लगता है लॉन्ग लास्टिंग इफेक्ट्स में क्या क्या होगा?
देखिए, इसमें सबसे पहले तो लोग को बिल्कुल कोरोना की वजह से लोग की जो मेंटल हेल्थ है वो बड़ी कॉम्प्रोमाइज़ की है। अब इसमें बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिसमें देखें लॉकडाउन की वजह से लोग के फाइनेंशियल इश्यूज़ भी आ गए थे, ठीक है।
एब्सोल्युटली, हाँ,
फिर बच्चे घर में रहते रहते आप देखें उनके अंदर इतने इश्यूज़ आए कि एक तो मुझे लगता था कि हम लोग इतनी ज़िंदगी में बिज़ी थे ना कि बैठने का टाइम ही नहीं मिलता था ना। अब चौबीस घंटे जब एक दूसरे के साथ रहे तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स उखड़ के सामने आई, लड़ाई झगड़े भी हुए, एक दूसरे को मुझे लगता है हमने जाना भी, एक हमें मौका भी मिला। दूसरा ये है कि उसकी वजह से बहुत सारी जो लोगों की मसले मसाइल थे वो भी सामने आए, बहुत सारी लड़ाइयाँ भी हुई। मतलब एक ऐसी जो एक बंदा कहते हैं ना जब बहुत वक्त तक साथ आप टाइम गुजारते हैं तो बहुत सारी लड़ाई झगड़े भी होते हैं। और दूसरा ये देखिए फाइनेंशियल इश्यूज़ की वजह से भी लोग बड़े परेशान थे। फिर घर में हमारे जॉइंट फैमिली सिस्टम है जहाँ हम एशिया में रहते हैं, पाकिस्तान के अंदर, तो हमारे घर में बुज़ुर्ग भी थे, अपने से ज़्यादा लोग फिर बड़ों की फ़िक्र कर रहे थे कि हम तो चलें।
absolutely,
देखें कहीं ना कहीं जो घर का कमाने वाला है वो तो बाहर निकल ही रहा था, ठीक है, वो कहीं कॉन्ट्रैक्ट करके ना आए तो इतने ज़्यादा लोग पे आ गए थे कि घर से पहले हम अपने आप को सैनिटाइज़ करके निकल रहे हैं, घर आ रहे हैं तो फ़ौरन से शावर लेने जा रहे हैं। मतलब ये एक बड़ी एक लोग के अंदर ये हो गया था, कहीं आने जाने से घबरा रहे हैं तो, और बार बार ये टेस्टिंग करवाना ये करना, उससे भी एक साइकोलॉजिकल देखें उससे भी बड़ा फाइनेंशियल बर्डन हो गया था, क्योंकि एक test भी एक एक है फ्री नहीं था, उसके अब हर किसी को अफोर्ड भी नहीं कर सकता ना, और आपको बड़ा मुश्किल हो रहा था उसके लिए।
of course, of course, test free तो है नहीं। हाँ,
तो बहुत सारी चीज़ें थी जो फ्रस बिल्कुल फ्रस्ट्रेशन भी हो गई थी।
फ्रस्ट्रेशन बहुत बढ़ गई लोगों में। एग्जैक्टली।
देखिए बहुत सारी देखिए कुछ नए बिजनेस भी यहाँ से निकले, हमने लॉकडाउन में देखा लोगों ने घर बैठ के जब वर्क फ्रॉम होम किया तो बहुत सारे बिजनेस भी यहाँ से इवॉल्व किए, लेकिन बहुत सारे लोग जो बाहर निकल रहे थे जब वो घर में कैद हुए तो देखिए उनके मेंटल हेल्थ के ऊपर भी बड़े असर हुए, और वो एक फ्रस्ट्रेशन भी थी, एक बाहर ना जाना, फिर क्या होगा, कैसे बिजनेस चलेगा।
हम्म हम्म डॉक्टर साहब, मैं, मैं मेरा जो सवाल है, जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि ये जो खौफ रिलेटेड है सारी चीज़ें, उस खौफ को कैसे इनकाउंटर करें?
तो हम्म हम्म देखिए खौफ एक चीज़ है कि इस सबसे पहले हमने इसको एक्सेप्ट करना है, ये एक बीमारी है और इसका बचाव हम शुरू से कहते आ रहे हैं, कहते हैं कि सारी ज़िंदगी वैसी चलता रहे चलती रहेगी, आपकी रूटीन कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करनी।
ठीक है, हम्म
अगर आपने दो तीन चीज़ों को अच्छे से अमल कर लिया, जिसमें आपका हाथ धोना, ठीक है, हाथ भी आपने कोई महंगे वाले साबुन से या आपने कोई एंटी बैक्टीरियल नहीं लेना क्योंकि एक वायरल डिजीज़ है, आपने ऐसा हाथ धोना कि आपके आ, हाथों से कोई जरासीम है तो वो निकल जाए, ठीक है।
ऐड कर लें, बिल्कुल।
एक सेफ डिस्टेंस आपने रखना है, गैदरिंग्स को अवॉइड करना है और मास्क जहाँ पे क्राउड है वहाँ पे पहनना है और वैक्सीनेशन, ये ये चीज़ों पे अगर हमने अमल कर लिया ना तो मैं ये नहीं कहूँगी कि बार बार टेस्टिंग की ज़रूरत पड़ रही है या बार बार आपके जो एक लॉकडाउन की तरफ जा रहे हैं, जो एक साइकोलॉजिकल एक मेंटल जो एक ट्रॉमा से बंदा गुजरता है, अगर हम सब मिलके ये रिस्पॉन्सिबल हो जाएँ, इसको हम फॉलो करें ना, तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह देखिए अगर ये वायरस रहता भी है, हमें नहीं पता कौन सा वेरिएंट अभी आने वाला है, लेकिन कम अज़ कम अपनी ज़िंदगी को रूटीन में हम ला के एक नॉर्मल रूटीन की तरफ आ सकते हैं।
एग्जैक्टली। एब्सोल्युटली डॉक्टर साहब, और अगर इंटरनेशनली आप देखें बहुत सारी कंट्रीज़ जो आजकल हैं जिसमें यूरोपियन यूनियन की जो कंट्रीज़ है जैसे फ्रांस है या रिसेंटली या यूके है, उन्होंने जो इमीडिएट टेस्टिंग थी बिफोर फ्लाइट्स वो ख़त्म कर दी है और you know काफ़ी ज़्यादा ट्रैवलिंग रिलैक्स कर दी है।
हम्म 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 ख़त्म कर दिया।
जिस तरह अभी from second February Thailand is opening once again for travellers के वहाँ जाके वो लोग वेकेशन कर सकते हैं whatever, all they are asking for is the vaccination card कि आपके पास वैक्सीनेशन कार्ड हो तो आप आ सकते हैं।
हम्म hmm hmm हम्म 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 hmm बिल्कुल।
वो आई थिंक ओवरऑल दुनिया भी अब ये रियलाइज़ कर रही है और आई थिंक ये पूरा जो प्रोसेस है मेरे ख्याल से ये रिलैक्सेशन की तरफ इस तरह जा रहा है कि अब ये चीज़ों को आप इनकॉर्पोरेट करें जिनमें एग्जैक्टली।
हम्म एक्सेप्टेंस लोगों के अंदर आती जा रही है। दूसरा देखिए अभी हमारे अंदर भी क्या डिफरेंस आया है, जो पहले लॉकडाउन था उसमें सारे स्कूल सारे बंद कर दिए थे, लेकिन अभी जो गवर्नमेंट ने स्टेप लिया ये बड़ा अच्छा स्टेप है कि इन्होंने अबव ट्वेल्व की क्लासेस को कंटिन्यू रखा है और जो बिलो ट्वेल्व है जिनकी वैक्सीनेशन नहीं हो गई, जो बच्चे ज़्यादा प्रोन हैं, जिनको कोई भी उनको इम्यूनिटी इतनी अच्छी नहीं है या उनके जो अभी वैक्सीनेटेड नहीं है, तो उनकी जो है उन्होंने ऑल्टरनेट डेज या फिफ्टी परसेंट स्ट्रेंथ पे कर दी। देखिए वो हम पुराने वाली चीज़ को फॉलो नहीं किया, ये भी एक एक्सेप्टेंस की तरफ स्टेप है कि हमने इसको इस तरह से फॉलो किया है।
बिल्कुल
इसी तरह चीज़ें अब हम करेंगे।
एब्सोल्युटली।
देखिए टू वे चीज़ है, हमें खुद भी रिस्पॉन्सिबल होना पड़ेगा, हमारी गवर्नमेंट जो स्टेप ले रही है हमने उसको भी फॉलो करना है।
अच्छा डॉक्टर साहब, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि का, काफ़ी ज़्यादा जिस तरह अब कभी भी हम कोरोना वायरस की या कोविड नाइन्टीन की रिलेटेड चीज़ों की बात करते हैं, उनमें एक एक जो सबसे ज़्यादा मखसूस चीज़ है वो है घर के टोटके या फिर उसका मुकाबला होता है डॉक्टर की दवाइयों से।
हम्म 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 हम्म
तो वो उसमें हमारी जो ऑडियंस है वो इतनी कंफ्यूज रहती है। एक बीच में एक ट्रेंड बन गया था सना मक्की पीने का कि आप ये सना मक्की पीना शुरू कर दें, या कुछ लोग कह रहे हैं कि नहीं नहीं इलायची का और लौंग अदरक और सब कुछ डाल के वो पानी पीना शुरू कर दें, कुछ लोग कह रहे हैं नहीं कलौंजी की भाप लें।
जी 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 सब कर रहे हैं जी हाँ।
तो डॉक्टर साहब मुझे एक बात बताएं, अगर कभी किसी को इस तरह का कुछ हो तो वो टोटकों की तरफ जाएं या ये एक डॉक्टर के पास जाएं?
देखिए सबसे पहले तो इंसान अपने आप को खुद अच्छा जज कर सकता है कि मेरी डिजीज़ किस नौइयत की है, माइल्ड है, मॉडरेट है, सवियर है, ठीक है।
डॉक्टर साहब मेरे ख्याल से जब आप एंजाइटी में होते हैं आपको नहीं आप जज कर पाते।
देखिए टोटके, अब सना मक्की का जो मेनली जो अगर उसका पर्पस देखा जाए वो है, वो हम उसको कॉन्स्टिपेशन रिलीव करने के लिए दिया जाता है और हर चीज़ की ज़्यादती आपके लिए बुरी है।
ठीक है, एब्सोल्युटली।
अगर आपको कोई कहता है सना मक्की पिएँ और कितनी क्वांटिटी में पिएँ, तो आपने ये कोई दिन भर फिर उसको नहीं पीते रहना, फिर आपका जो है वो आप डिहाइड्रेशन की तरफ जाएंगे, इतने मोशंस होंगे कि इंसान परेशान हो जाएगा।
हम्म
देखिए टोटके करें, लेकिन वो टोटके करें आप, फॉर एग्जांपल जिंजर टी, अगर आप अदरक की चाय ले रहे हैं तो दिन में एक कप बहुत है, ग्रीन टी ले रहे हैं एक से दो कप बहुत है, बारह बारह कप लेना, दस दस कप लेना ये गलत वो है, ठीक है।
हम्म
और साथ साथ सिम्टोमेटिक जो ट्रीटमेंट होती है, जैसे अगर आपको फीवर है तो आपने पैरासीटामोल ले ली, खांसी नज़ला ज़ुकाम है तो आपने एंटी एलर्जी ले ली, उससे भी रिलीव नहीं आ रहा, फिर अपने डॉक्टर से आपने बजाय आप देर करें डिजीज़ को बढ़ाएं तो आप अपने डॉक्टर से कांटेक्ट कर लें ताकि वो आपको गाइड कर लें।
ठीक है, हम्म
और साथ साथ आप जो हल्के फुल्के टोटके हैं वो इस्तेमाल करें, लेकिन वो भी डॉक्टर की नॉलेज में होना चाहिए कितनी क्वान्टिटी में क्या आप ले रहे हैं।
हम्म
और स्टीम वगैरह अच्छी है कि वो पैसेज को क्लियर करते हैं, लेकिन लोग ये समझते हैं कि वायरस स्टीम के थ्रू हमारे गट में चला जाएगा और वो फिर बॉडी से आउट हो जाएगा, ये गलत कॉन्सेप्ट है।
हाँ। लेकिन मैं एक चीज़ को बहुत ही ज़्यादा पुरएतमाद तरीके से मानता हूँ डॉक्टर साहब, वो ये है कि कोई भी चीज़, चाहे वो टोटका हो चाहे वो मेडिसिन हो, वो आपको सेल्फ मेडिकेशन या अपनी तरफ से कभी भी नहीं करना चाहिए।
हम्म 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 हम्म
ख़वातीन और हज़रात, it's time for a very tiny break, don't go anywhere, you watching the Morning Star. हम थोड़ी देर में आपके पास फिर हाजिर होते हैं और और अभी भी कर रहे हैं। Welcome back ladies and gentlemen, you are watching the Morning Star with Azfar Rehman. हमारे साथ डॉक्टर साहिबा मौजूद हैं और हम डिस्कस कर रहे हैं ये जो अज़ाब कोविड नाइन्टीन हमारे ऊपर डाल दिया गया है अल्लाह मियाँ ने, मेरे ख्याल से बहुत जल्दी अल्लाह मियाँ अब हमें इससे रिलीव करने वाले हैं, क्योंकि जिस जिस तरह हम प्रोग्रेस करें।
इंशाअल्लाह। हम्म
डॉक्टर साहबा, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगर किसी को कोरोना वायरस हो गया, कोविड नाइन्टीन उसे कॉन्ट्रैक्ट कर लिया और सक्सेसफुली वो नेगेटिव टेस्ट हो गया उनका और वो जो निकल गया उस चीज़ से, सुनने में आता है कि वो जो कोविड नाइन्टीन है that stays in your body for at least three to four months, उसके क्या इफेक्ट्स होते हैं, वो कब आपकी बॉडी से निकलता है, अगर रहता है तो क्या दोबारा रीअकरेंस हो सकती है उसकी?
हम्म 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 अच्छा, एक चीज़ तो ये कि बॉडी में एक्चुअली वो रहता नहीं है, आप री इन्फेक्शन हो सकता है due to your decrease immunity, ठीक है।
ठीक है,
फॉर एग्जांपल अगर मुझे अभी कोविड नाइन्टीन का इन्फेक्शन हुआ, मैंने कोई प्रिवेंटिव मेजर नहीं लिया, मैं दोबारा से कॉन्ट्रैक्ट कर सकती हूँ, मतलब बार बार कॉन्ट्रैक्ट कर सकती हूँ अगर मैं प्रिवेंटिव मेजर्स नहीं लूँगी, ठीक है।
अच्छा, ओके।
देखिए अब ये डिपेंड करेगा सिवियरिटी मेरी डिजीज़ की क्या थी, माइल्ड थी तो शायद मुझे इतनी उसकी जो आफ्टर इफ़ेक्ट्स होंगे वो इतने ना हों, ठीक है।
आफ्टर इफेक्ट्स क्या क्या हो सकते हैं?
आफ्टर इफ़ेक्ट्स देखें, कुछ लोगों को जिनको बहुत ज़्यादा मॉडरेट या सिवियर डिजीज़ हुई थी तो उनको तीन से चार महीने तक बड़ी जो पेशेंट्स आए हुई वीकनेस बहुत रही, फिर उनको हम कहते हैं इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए आप अच्छी डाइट पे जोर दें, ठीक है, एक्सरसाइज करें, वॉक करें, हेल्दी डाइट लें, ईटिंग मतलब क्लीन ईटिंग करें, उनको हम ये करते हैं।
हम्म
इसी तरह से काफ़ी पेशेंट्स ऐसे भी देखे गए जिनकी शुगर लेवल्स जो है वो डाउन थे, तो अब अब माइट इस पर भी रिसर्च चल रही है कि इसके वायरस ने जो एक ऑर्गन होता है हमारी बॉडी पे जो कि बेसिकली शुगर लेवल्स को कंट्रोल कर रहा होता है, उस पर इफेक्ट किया उसने, ठीक है।
ओ
इसी तरह से दूसरे बैक्टीरियल इन्फेक्शन देखे गए कि कोविड के साथ साथ वो भी हुआ, जैसे लोगों ने नमूनिया कॉन्ट्रैक्ट कर लिया बाद में, क्योंकि ये सारे इम्यूनिटी कम होने की वजह से था। तो अगेन ये डिपेंड करता है कि डिजीज़ किस नौइयत की थी, ठीक है। फिर आपको रिकवर होने में आपने ये नहीं होता, अगर फॉर एग्जांपल बहुत ज़्यादा सिवियर डिजीज़ थी, आपकी हॉस्पिटलाइजेशन थी, तो आपको मज़ीद तीन से चार महीने भी अपना ख्याल रखना पड़ेगा अच्छे तरीके से, ताकि आप फुली रिकवर हो सकें।
ठीक है,
माइल्ड थी, अगेन हमें वही प्रिवेंटिव मेजर्स लेने ताकि हम री इन्फेक्ट ना हो सकें, ठीक है जी, बिल्कुल।
ठीक है, रिलैप्स ना हो उसका।
उसका रिलैप्स ना हो, रिलैप्स तो एक्चुअली ये होता है कि जैसे बॉडी के अंदर वायरस था, इम्यूनिटी कम हुई, वो दोबारा से उखड़ गया।
ठीक है,
री इन्फेक्शन का मतलब है आपका इन्फेक्शन ख़त्म हो गया था, दोबारा कॉन्ट्रैक्ट किया, दोबारा आपने उसको किसी जो, जो जी बिल्कुल लापरवाही से उसको वो किया।
हमने दोबारा कॉन्ट्रैक्ट, ओके, लापरवाही से, और I think लापरवाही एक बहुत बड़ा मेजर कॉज है।
मैंने आप जी मैंने आपसे कहा ना, हम तीन चार चीज़ें अगर ज़िंदगी में शामिल कर लें तो हम अपनी ज़िंदगी को रूटीन, बिल्कुल जो नॉर्मल रूटीन हमारी पहले थी, अब हम उसी तरह चल सकते हैं। बात यह कि अब लोगों को एक्सेप्टेंस आनी चाहिए कि ये डिजीज़ है, इसके साथ हमें कब तक सर्वाइव करना है हमें नहीं पता, ठीक है। नंबर टू, हमें रिस्पॉन्सिबल होना पड़ेगा।
Absolutely, absolutely,
अभी भी आप लोग देखें ओमिक्रॉन है और कराची के अंदर अगर मैं बात करूँ तो 42 से ज़्यादा पॉजिटिविटी है, लेकिन इस वक्त मैं आज की आपको करंट रेट बता रही हूँ, बढ़ रहा है, क्योंकि इसकी मैंने बताया ना इसकी ट्रांसमिशन बहुत ज़्यादा होती है।
absolutely at the moment इस वक्त। हाँ, और I think जो रेशियो है वो बहुत तेज़ी से बढ़ता जा रहा है।
अभी भी कल मेरे पास एक बंदी का आया था कि फ्लू, कल कोई गैदरिंग अटेंड की है, हज़ार लोग की गैदरिंग थी। अब मुझे बताएं कि हज़ार लोग की गैदरिंग है तो हज़ार लोग की गैदरिंग रखने की क्या ज़रूरत है, है ना। थोड़ा सा रिस्पॉन्सिबल आपको भी होना पड़ेगा कि आप उसका
कोरोना झूठ है, इस टाइप की एक पूरी <laughs> इट्स ये एक पूरी सोच है इस तरह।
बिल्कुल है, लेकिन दो साल हो गए इस चीज़ को और अब झूठ है बिल्कुल।
हाँ, वो लोगों को लगता है अभी भी झूठ है, ये एक बहुत बड़ा ड्रामा है।
वैक्सीनेशन नहीं करा रहे और जो वैक्सीनेशन करा लेता है उसको फिर बड़ी सोशल मीडिया पे अजीब से उसको कर देते हैं कि ये वैक्सीनेशन कराने के बाद ये हो गया।
हाँ,
प्लीज़ इस चीज़ को सब क्लियर कर लें कि वैक्सीनेशन के बाद आपको कोरोना बिल्कुल हो सकता है, ये वैक्सीनेशन में कहीं नहीं लिखा कि आपको नहीं होगा, लेकिन सिवियरिटी बहुत हद तक कम हो जाती है।
एग्जैक्टली, हाँ, ठीक है, कम हो जाएगी। डॉक्टर साहब, the most million dollar question of the moment is कि इम्यूनिटी कैसे बूस्ट करें।
देखिए, इम्यूनिटी बूस्ट करने का सबसे एक तो ये कि अपने हाथों को आप अच्छे से धोएं। हाथों से धोने से क्या होता है कि कोई वायरस या बैक्टीरिया अगर आपके हाथ पे होगा, एक तो आप उसको अगर हम कभी कभी बिल्कुल ध्यान में नहीं रहता, मुंह छू लिया, आँखों पे हाथ वो कर लिया, नेल्स हो गए, है ना, सफाई का ख्याल नहीं रखते, तो वो उससे हमारे ट्रांसमिट हो सकते हैं।
ठीक है, हम्म, ना डॉक्टर साहब नाखून इतने लोग खाते हैं, हाँ, नेल बाइटिंग, हाँ,
एक्सरसाइज हम लोग बिल्कुल नहीं करते, लाजमी तीस मिनट की एक्सरसाइज हफ्ते में पाँच दफ़ा सबको करना चाहिए।
एब्सोल्युटली,
एक्सरसाइज नहीं कर सकते तो ब्रिस्क वॉक, तेज़ तेज़ वॉक करने जिसमें आपकी सांस फूले। हमेशा खाना साफ़ सुथरा घर का बना हुआ खाएं, ठीक है। ये ज़रूरी नहीं है कि आप मछली गोश्त खाएं, दालें सब्जियां घर की बनी हुई साफ़ सुथरी धुली हुई आपने वो खानी है, ठीक है। पानी अच्छे से अच्छा पिएं, हाइड्रेट रखें। दस ग्लास पानी पीने की ज़रूरत नहीं है, और पानी का मतलब सिर्फ पानी नहीं, आप उसको किसी सूप फॉर्म में, यखनी फॉर्म में, किसी भी मतलब लिक्विड फॉर्म के अंदर चाय हो गई, उस फॉर्म में ले सकते हो।
लिक्विड
हर चीज़ की ज़्यादती आपकी सेहत के लिए बुरी है। अच्छा, आपने उसको कंट्रोल बैलेंस उसमें लेना है, ठीक है। अपनी नींद का ख्याल रखें कि आपने एक जो एक स्लीप पैटर्न आपका होता है कि रात को जल्दी सोएं, सुबह जल्दी उठें, ये चीज़ आपकी, ये चीज़ें करें, ये सब हमारी इम्यूनिटी बूस्ट करती है, ना कि हम कोई सप्लीमेंट्स लेना शुरू कर दें। सप्लीमेंट के देखें लोगों ने इतने सप्लीमेंट्स लिए, उससे इंटॉक्सिसिटी भी हुई है, यानी कि आपने विटामिन डी हम खाए जा रहे हैं खाए जा रहे हैं, विटामिन डी जाके आपकी बॉडी के अंदर क्या कर रहा है ये भी तो पता चलना चाहिए ना। चेक कोई करवा नहीं रहा है, बस खाए पे खाए चले जा रहे हैं। तो ये चीज़ें
और डॉक्टर साहब एडिंग टू दैट, जिस तरह बीच में सुना ही गया था कि विटामिन सी अगर लें तो उससे इम्यूनिटी बूस्ट होती है।
हम्म
मैंने मतलब जो सुनने में आता था लोग तीन तीन चार चार विटामिन सी की जो टैबलेट्स होती हैं वो पूरा पूरा दिन पिए जा रहे हैं।
हम्म बिल्कुल जा रहे हैं। देखिए हर चीज़ की आ, हमारी बॉडी के अंदर ना, अब फॉर एग्जांपल अब विटामिन सी अगर मैं खा रही हूँ, थाउजेंड मैंने दिन में ले लिया, मेरी बॉडी की एब्जॉर्प्शन साठ है, सिक्सटी एम जी है, तो बाकी तो वेस्ट हुआ ना, हमारे बॉडी पे बर्डन पड़ा ना, तो वही कहीं ना कहीं जाके डिपॉजिट होगा, वो नुकसान होगा।
हम्म एब्सोल्युटली एग्जैक्टली।
तो आपने हमेशा चीज़ों को अपने कैलकुलेटेड उसमें कि विटामिन डी चेक करवाएं अपना, अगर आपका वो कम आ रहा है देन कंसल्ट योर डॉक्टर, वो आपको जो कहे डोज बताए उसके अकॉर्डिंगली ले, वरना आपको अननेसेसरी विटामिन लेने की ज़रूरत नहीं, वो बॉडी में जाके आपकी बॉडी में डिपॉजिट होके और फर्दर नुकसान पहुंचाएगा।
हम्म कोई तो नुकसान आपको। ज़बरदस्त, thank you very much doctor साहबा। इस पूरी कॉन्वर्सेशन से जो आज डॉक्टर साहबा के साथ हम लोगों ने की है अबाउट ओमिक्रॉन, उससे यही उसका जुज़ निकलता है कि अपने मास्क पहने, हाथों को सैनिटाइज़ करें, ज़्यादा पब्लिक गैदरिंग्स में ना जाएं और अगर जा रहे हो तो डबल मास्क करके जाएं। इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए आपको अपना लाइफस्टाइल फिक्स करना पड़ेगा। कीप योरसेल्फ हाइड्रेटेड, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यखनी सूप पीते रहें, सेल्फ मेडिकेशन हरगिज़ ना करें। अगर आपको कोई फ्लू या कोई इस तरह का सिम्टम है, consult your doctor right away. पागलों की तरह सना मक्की पीने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। डॉक्टर साहिबा, thank you very much for joining us, बहुत बहुत शुक्रिया। We had a great time. Ladies and gentlemen, it's time for a very tiny break. Don't go anywhere. You are watching the Morning Star. We'll catch you in a bit. Welcome back ladies and gentlemen, you are watching the Morning Star. और अब आज की सुबह का सबसे खूबसूरत पहलू शुरू होने वाला है। कोई भी शो एक अच्छे स्टार के बगैर अधूरा होता है और आज की जो हमारी celebrity guests हैं, जो कि मेरी बहुत ही करीबी दोस्त हैं, उनसे मेरी बड़ी पुरानी दोस्ती है। एक हैरत की बात है कि हमने कभी साथ में काम नहीं किया, लेकिन जब भी आ, हमने काम किया, एक सीरियल हमने किया था tv one के लिए साथ, उसमें मुझे इनको और अच्छी तरह से जानने का मौका मिला। She was a super model, she is a fantastic actor, बहुत अच्छा गाती हैं और आजकल उन्होंने टिकटॉक और इंस्टाग्राम पे अच्छी खासी धूम मचा रखी है। कभी कभी बहुत बाल छोटे कर लेती है और कभी बहुत ज़्यादा एक हॉलीवुड एक्ट्रेस की तरह तैयार हो जाती है। She has a great sense of humour. Ladies and gentlemen, you will have a great time talking to her today. हमारे साथ मौजूद हैं the very sensational Zhalay Sarhadi. <laughs> Zhalay, hello Zhalay.
अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप?
बिल्कुल ठीक। एक तो आपको मैंने वहाँ जल्दी से इसलिए बिठा दिया क्योंकि आपके साथ अगर मैं खड़ा हो जाता तो आप ज़्यादा लंबी लगती हैं, इसलिए मैंने सोचा कि नहीं, ये मैं नहीं होने दे सकता। कैसी हैं आप?
मैं बिल्कुल ठीक हूँ Azfar, आप कैसे हैं?
बिल्कुल ठीक। Zhalay, I must say that you know your Instagram is one of the most interesting Instagrams.
Is it?
हाँ, out of all the actors, क्योंकि मैंने देखा है that you have absolutely no inhibitions.
Yes, I don't. Yes.
हाँ, मतलब मैंने देखा कि कभी आप एक बूढ़ी औरत का गेटअप करके वीडियो बना रही हैं, कभी कुछ कर रही हैं, और फौरन से दो तीन पोस्ट बाद एक बहुत ही ग्लैम, एक डीवा, एक उजागर, एक जाग जाती है ज़ाले के अंदर,
नहीं Azfar, ऑनेस्टली एज एक्टर्स हमें अपने आप को एक्सप्लोर करना चाहिए, री इन्वेंट भी करना चाहिए।
और री इन्वेंट भी करते रहना चाहिए।
और मुझे लगता है कि हमारे जो प्रोजेक्ट्स अभी आ रहे हैं वो एक जैसे ही होते हैं, आपकी डिमांड एक जैसी ही होती है कैरेक्टर्स की, कि आपने वही शलवार कमीज़ पहन के अच्छी प्यारी बेटी बनना होता है या जीन्स टी शर्ट पहन के वैम्प बनना होता है।
हाँ,
सो, आपको TikTok for instance gives you the margin and the chance to explore your other talents, और फिर वो आप लोगों को दिखा सकते हैं कि अगर किसी का you know creative side आपको इमेजिन करने की नहीं है तो आप उनको खुद ही पकड़ा दें प्लेट पे।
बट बट ज़ाले, मुझे एक चीज़ जो बहुत अच्छी लगती है in you, which I really like and appreciate, you are a very secure human being also. मुझे ये चीज़, you fake it.
I I fake it, but <laughs> okay.
<laughs> That's great, to be honest. I love it. You know the way you fake it, I think then you know we should all learn how to fake it.
Fake it till you make it, na.
Fake it till you make it. I totally agree with that. लेकिन मुझे एक जो चीज़ अच्छी लगती है, क्योंकि uh, मैं एक और चैनल के लिए एक सीरियल कर रहा था, उसके अंदर एक बड़ा इंटरेस्टिंग कैरेक्टर था एक टिकटॉकर का, you know who happens to be you know the the soul mate of the other girl. तो Zhalay took it up like that. Zhalay ने कहा प्लीज़ मैं करूँगी, और and she did a fantastic job in Tedha Aangan, and I still remember it.
Yeah.
Zhalay, मुझे एक चीज़ जो अभी पूछनी है, you know that we have just started talking to you, what are the new projects that your fans should look forward to?
यार ऑनेस्टली um, मैं one of those lucky actors हूँ क्योंकि मैं अपने आप को रिस्ट्रिक्ट नहीं करती।
हम्म हम्म
लाइक फॉर इंस्टेंस कि अगर मुझे इस सेम कैरेक्टर बार बार ऑफर हो रहा होता है, मैं नहीं करती, ठीक है, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि अगर मैंने एक चीज़ कर ली है then I want to, because it it feeds my creative soul also.
ठीक है, of course it does.
So I get offered such things as well. तो मेरी एक फिल्म आने वाली है जिसका नाम है Karma. It's C A R, not the K A R वाला Karma गाड़ी।
Oh nice. अच्छा, Karma, it's in the car.
It is, it is actually all in a car.
अच्छा, it's in the car. Nice
And I'm playing um, crime boss in it.
nice, very nice, nice
And I'm quite lethal. काफ़ी काफ़ी डेंजरस, और मुझे खुद देख के अपने आप को डर लग रहा था कि मेरी अंदर से ये इतना पागलपन कहाँ से निकल रहा है।
nice. But but Zhalay, मुझे एक बात बताएं, we'll talk more about your projects, but you know जिस तरह बात से बात कहते निकलती रहती है, you not a feminist, are you?
I am, yes.
You are a feminist.
But feminism की जो definition हम लोग बार बार enforce करते हैं, that is actually not. If you believe in equality, you're a feminist.
ठीक है, ज़बरदस्त।
News flash. Yeah.
एंड uh, जिस तरह कारमा अभी आने वाली है, क्या कारमा में कोई आइटम सॉन्ग होगा?
नहीं <laughs> Though I would love to, I wouldn't, I won't say I have it, it it wasn't much of an item song to tell you the honest truth, because item song के अंदर generally जो हमारा conception है, it's less clothes and you know more sex appeal.
हाँ You have done an item song because I clearly remember it, dancing to it. Masala. हाँ. And more masala also.
तो मैंने तो इतने यहाँ तक कपड़े पहने हुए थे मैंने तो ऐसे करके, हाँ डांस नंबर था।
उसमें नहीं, लेकिन वो उसका जो सेटअप था वो एक स्टेज था and you were like the dancing doll on that stage.
Yeah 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 I was I was actually playing a bar dancer उसके उसमें, तो मुझे इस वजह से उन्होंने डांस करवाया, वरना अगर मेरा कैरेक्टर वो नहीं होता, there wouldn't have been a dance in it.
हम्म ठीक है, लेकिन कारवां में ऐसा कुछ नहीं है।
It wasn't the sort of film. कारवां में ऐसा कुछ नहीं है
लेकिन आपको लगता नहीं कि इस तरह की चीज़ डालने से एकदम से ऑडियंस बहुत ज़्यादा और अट्रैक्ट हो जाती है?
यार, जॉनरा अलग है असफर।
अच्छा
अच्छा, और मैं बिलीव करती हूँ मसाला फिल्म्स में, मसाला फिल्म्स में मसाला, yes we need that, specially ये जो दो साल तीन साल का बाउट हमारा कोरोना का रहा है और हम लोग घरों में बंद रहे हैं और डिप्रेस रहे हैं, तो I think we need something जो कि हमें रियलिटी से हट के थोड़ा सा इंजॉय भी करवा सके।
ठीक है, एंटरटेनर्स में absolutely. हम्म हाँ hmm हाँ हंसा सके और एक एक ख्वाब की दुनिया में हमें ले जाए।
एब्सोल्युटली, बिल्कुल, why not, why not, मतलब दूसरे जॉनरास भी एग्जिस्ट करते हैं।
हाँ, why not, बिल्कुल। But personally you enjoy realistic projects या love stories?
I enjoy everything, every love stories मुझसे नहीं होती, मुझसे रोमांस नहीं होता।
अच्छा, रोमांस नहीं होता, nice.
That's my weakest point. I don't know how to romance.
But you know आपने ना रोमांस ना <laughs>
You do very well. Oh, Azfar, you're so good. मैं तुम्हें देख रही होती, मुझे हंसी भी आ रही होती है। ये जो हम जिस अभी जिस सीरियल के लिए बात कर रहे थे ना, I I'm a romant I'm a romantic at heart.
that you don't have a bone of romance in you, but still you do it so well.
It's just really
And I'm not, and you know, strangely, uh, Zhalay, Zhalay की और मेरी एक चीज़ जो बहुत ज़्यादा कॉमन है, we are both Geminis.
yes,
हम दोनों की इस चीज़ से हमेशा बहस होती है। मैं कहता हूँ ज़ाले तुम्हारे साथ भी ऐसे होता है, कहती है हाँ तुम्हारे साथ भी ऐसे होता है। मैंने कहा this is a Gemini thing, like you know we just discovered that you know probably sinusitis is also a Gemini thing.
it is probably you you just told me, मुझे नहीं पता था, बट ये कि गर्मियों में।
I just told you, children born in June maybe, you know, गर्मियों में पैदा होते हैं, साइनस, यस, लेकिन दिल मेरा कहीं और है, <laughs> है ना?
हम्म, तुम भी कराची के पैदाइश हो, मैं भी कराची के पैदाइश हूँ। <laughs> सेम सेम।
अच्छा ज़ाले, all your life, you know, when you know when we get to study your filmography और you know when you started off also, बहुत सारे लोग आपको प्रियंका चोपड़ा में मिलाते थे एंड you know काफ़ी ज़्यादा, did it ever affect you as an actor also that you thought कि लोग समझते हैं कि मैं प्रियंका की जैसे दिखती हूँ तो मैं उसकी तरह की ये एक्टिंग भी करूँ, या उसने उसने ये प्रोजेक्ट किया तो मैं भी इस तरह का कुछ?
Not at all, बिल्कुल भी नहीं, बल्कि इसके बरक्स।
अच्छा,
बल्कि मुझे मुझे लगता है कि आ, कि हर किसी को कहीं ना कहीं, अभी मैं इंस्टाग्राम पे थी तो सदफ कंवल को किसी से किसी की मुजाहिबत बताई थी कि वो उससे मिलती है।
हम्म हम्म
एवरी पर्सन हर वक्त ढूंढ रहे होते हैं, बल्कि मैंने देखा कि यस लाइक हानिया का भी किसी ने ढूंढ लिया तो फलाना, सो, किसी ना किसी को किसी ना किसी से मिलाते हैं और, और, और जनरली जो आपसे ज़्यादा पॉपुलर होते हैं या नहीं भी होते, आपको उनसे मुशाहिबत कराई जाती है।
हाँ, एज अ डोपलगैंगर। हम्म हम्म हाँ हाँ
सो, मेरे साथ बहुत रहा है ये, बट uh, मुझे शुरू शुरू में तो it felt like a compliment, बाद में जाके I said नहीं भाई अपनी आइडेंटिटी बनानी, मैं भी एक्टर हूँ वो भी एक्टर, गाना भी गाना शुरू कर दिया।
हम्म
फिर उसने I was like this is not happening, I can't be someone's चरबा।
<laughs> But will, but if ever, if you know, destiny gives you the chance to come across her, meet her, will you be starstruck?
I won't be, though I am a fan. I think she's fantabulous.
हाँ, I like her.
What she's done with her career, उसकी acting talents, उसके जिस तरह से उसने, she's a business woman also, जिस तरह से उसने अपनी trajectory बनाई है, hats off to her, and she's not dumb, she's an intelligent woman.
हाँ हाँ
So वैसे मैं उनकी फ़ैन हूँ, but uh, यार कहाँ स्टार स्ट्रक होते हैं हम लोग।
हाँ।
आलमगीर साहब के साथ हुई थी मैं।
मैं तो इस वक्त स्टार स्ट्रक हुआ हुआ हूँ क्योंकि ज़ाले सेट पर है। ख़वातीन और हज़रात, you watching the Morning Star. हम एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, कहीं मत जाइएगा क्योंकि ज़ाले से एक हार्ट टू हार्ट कॉन्वर्सेशन बाकी है। We'll be right back. Welcome back ladies and gentlemen, you are watching the Morning Star और हमारे साथ आज है ज़ाले सरहदी। ज़ाले, एक बड़ी ज़बरदस्त चीज़ जो मुझे आपके बारे में लगती है, you are one of those very few people जिन्होंने शादी के बाद नाम नहीं चेंज किया।
यस, हाँ, वजह बताऊँ?
हाँ,
बहुत ही स्टूपिड सी वजह है। मेरे मियाँ ने मुझे बोला तुम्हारा नाम मैं चेंज कराऊंगा तो कितने चक्कर लगाने पड़ेंगे हमें नादरा के, छोड़ो, मेरी दादी ने भी नहीं कराया था।
नादरा के।
डन, लिटरली
<laughs> सीरियसली? अच्छा, इसके अंदर कोई वो नहीं था कि मैं अपना नाम नहीं बदलूंगी टाइप?
not at all. मैंने सोचा भी नहीं था, but it would have been very like my name is Zhalay Sarhadi, it would have been Zhalay Aamir, and then इसका सरनेम जो है वो जालिया वाला है, तो it would have been Zhalay Jalia वाला।
अच्छा, हाँ,
मेरा पहला नाम ही इतना मुश्किल है, दूसरा नाम तक मतलब
वाओ, that rhymes. ये तो एक अच्छी पोएम बन जाती, जाले जालिया वाला।
thank you, no <laughs> no
हाँ, <laughs> no, alright, you are managing so many things at one point, you know, specially उसका सबसे बड़ी जो चीज़ है माशाल्लाह, you know, आपकी खुशहाल फैमिली लाइफ भी है, you have a husband, you have a child, उनको देखना, then you have a ससुराल also and you have your mother's house also, ये कितना मुश्किल है?
yes यार एक्चुअली नहीं होता। uh, आप when you start you know there आपको कोई सिखाता नहीं है ये, किसी ने आपको कभी कुछ, आप भी अपने पेरेंट्स को देख के सीखते हैं।
हम्म, बिल्कुल।
मेरे अम्मी अब्बू दोनों जो हैं वो वर्किंग पेरेंट्स थे और हमें कभी नहीं फील हुआ कि उन्होंने हमें निगलेक्ट किया, ना हमारी फैमिली से कभी कोई इश्यूज आए कि उनको निगलेक्ट किया गया कहीं।
हम्म। ऑफ कोर्स, जिस तरह मुझे ऐसा लगता है कि जो आजकल के बच्चे हैं वो कल को बड़े होंगे, you know, that's the next generation and you know they are millennials, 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 they are Gen Z, yes.
millennials हम लोग हैं, जेन जेन जी हैं वो। Yes, जेन जी और मिलेनियल्स के बीच में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, which I personally think, I am sure किसी और की डिफरिंग ओपिनियन होगी, बट हमारे और हमारे जो अम्मा अब्बा जो बेबी बूमर्स जिन्हें कहें, उनके बीच में जो है वो बहुत जनरेशनल गैप है।
हम्म, हाँ, ज़्यादा गैप ऑफ कोर्स।
हाँ,
लेकिन मुझे ऐसा लगता है ज़ाले, जब you know हम लोगों ने अपना करियर स्टार्ट किया था, you know when we started out, तो ये सोशल मीडिया और ये इतनी ज़्यादा प्रोजेक्शन थी नहीं, और ये बच्चे अभी से उसमें ग्रो करें।
हम्म, नहीं,
मैंने एक्चुअली अब मैंने देखा है टीनेजर्स को Competing over Instagram followers और कि मेरी पिक्चर पे ये लाइक्स है, तुम्हारी पे नहीं लाइक्स और उसने लाइक किया नहीं किया, you know ये एक सारी and really but but you know do you think it's all right for you your daughter to indulge into all this?
पैदा ही उसमें हुए हैं। उफ, हाँ, मैं भी करती हूँ। No, not at all. My daughter doesn't.
She doesn't.
उसका लेकिन यूट्यूब चैनल है और वो एनिमेशन में है।
हाँ,
She does रोब्लॉक्स करके एक है गेम, उसकी एनिमेशंस करती है और मेरी वीडियो से ज़्यादा व्यूज़ उसके आते हैं अब तक।
वो
I am so upset.
seriously, how nice.
हाँ। <laughs>
I have to build a YouTube channel. मेरा यूट्यूब चैनल क्यों नहीं? But I'm going to make one very soon. But Zhalay, as a person, I would like to ask you a question. आपको क्या लगता है कि आप एक नॉर्मल इंसान हैं या do you think you play games also?
यार एक तो द द टर्म नॉर्मल से मैं डिफ़र करूँगी because normality की क्या डेफिनेशन तो छोड़ दो, उसका मुवाजना कैसे किया जाए।
Definition है।
एक बंदा दूसरे बंदे से मिलता ही नहीं है, ठीक है।
हाँ
पर अगर नॉर्मल आप ये कहेंगे कि नहीं, हम आर्टिस्ट कभी नॉर्मल नहीं होते, हमारी वो नॉर्मल वे ऑफ थिंकिंग नहीं होती ना लाइफस्टाइल होता है, बट गेम्स मुझसे नहीं खेले जाते हैं वो
हाँ। और अगर कोई और अगर कोई आपके साथ गेम्स खेल रहा हो तो वुड you find out?
फ़ौरन ऐसे <laughs> कुछ नहीं होता, मैं बैक फुट पे चली जाती हूँ।
हाँ हाँ, फिर फिर उसके बाद क्या स्टांस होता है ज़ाले का? अच्छा, और अगर कोई ओपनली आपके साथ गेम्स खेले फिर?
आई I do that. उस, उसकी मर्जी है, पर उसका मसला है ये, उसका प्रॉब्लम है, he should deal, he or she should deal with it.
<laughs> तो फिर हम ज़ाले के साथ ओपनली एक गेम खेलते हैं। ज़ाले, you started out as a model, then you went on to becoming a super model of this country. फिर आप शादी ऑनलाइन एक प्रोग्राम होस्ट करती थी, you are a host also. तो आपकी journey from start to end सब लोगों ने देखा है, लेकिन लोगों को ये नहीं पता कि ज़ाले के बैग में क्या है। <laughs> तो अगर if I would request you कि आप अपने बैग में से कोई तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हमें दिखा सके और शेयर कर सके, क्योंकि लड़कियों के बैग में झांकना एक बहुत ही बुरी बात है, कभी लड़कियों के बैग में नहीं झांकना चाहिए।
क्यों क्यों वाई वाई मुझे तो समझ नहीं आता क्यों कहते हैं इस तरह से।
हाँ, बुरी बात नहीं है,
लड़कियों के पास क्या ऐसा होगा जो लड़ रहने, ये बहुत लंबी बहस है।
बिल्कुल सही बात है।
Let's go to my bag.
Yes, the green bag.
ये अपने अंदर ही एक हथियार है, कोई मुझे तंग करे तो मैं ऐसे करके ना मार सकती हूँ।
अच्छा अच्छा, बैग को,
सो, सोचे वायलेंस कितनी मुझे पसंद है।
हाँ हाँ,
सो, आप पहले तो फैशन आज ये देख लें कितना मैचिंग है मेरे साथ
इसके अंदर भी कोई हथियार है?
है।
हाँ।
यस, सबसे पहले तो ये हथियार है ना, कोई आपको तंग करे फ़ौरन फेसबुक लाइव हो जाए, फ़ौरन।
<laughs> ओह यस, हाँ।
ये मैं आपको बताना चाहती हूँ, फेसबुक इंस्टाग्राम कहीं भी लाइव हो जाए
और अगर सिर्फ दो लोग आपको आपकी लिस्ट में हो और वो भी सो रहे हो, और हाँ, उन्हें क्या पता?
<laughs> कोई मसला नहीं। उनको तो नहीं पता ना जो आपको तंग कर रहे हैं, उनको तो नहीं पता, उनको तो लगता है millions of millions of people are watching you.
हाँ, Exactly.
So मेरा मियाँ मुझे कॉल कर रहा है बट अभी मैं उससे नहीं बात कर सकती, सॉरी हस्बैंड, ऐसा नहीं करना चाहिए। ओके, बात कर लेनी चाहिए।
But why don't you take the call and tell him that you're busy? It's fine.
No, I don't want.
No, you don't want to? Okay. That's again, that's completely again a personal choice, guys.
लंबी लंबी, he is not here, he is out of the he is he is out of the country. बहुत लंबी होगी वो <laughs> और जहाँ पे वो है वहाँ बर्फबारी हो रही है।
अच्छा. Oh.
अच्छा जी, सो मेरे पास पहले तो मैं इसको आप आपको इससे इंट्रोड्यूस कराती हूँ। This is called a mace pepper spray.
Uh, mace. Pepper spray. Okay.
पेपर स्प्रे वो चीज़ होती है जो आपके लिए डिफेंस का काम करती है। अगर कोई आपको तंग कर रहा है, अटैक मोड में है, तो अपने आप को डिफेंड करने के लिए आप उसके मुंह पे स्प्रे कर सकते हैं।
अगर कोई आप पे हमला कर रहा है,
हमला कर रहा है, तो this is not on the offence, this is always on the defence.
ठीक है, ओके, हाँ
तो मतलब खामा खाई नहीं, आप आपको कोई समझ नहीं आ रही, उसकी शक्ल पसंद नहीं आई मुझे, ये नहीं कीजिएगा, गलत बात है।
हाँ, इसको इसको पेपर स्प्रे क्यों कहते हैं? इसमें पेपर है?
यस, केआइन पेपर्स होते हैं।
अच्छा ठीक है,
आप कभी काली मिर्च पे फूक मार के देखें, <laughs> पता चल जाएगा आपको, साइनस खुल जाएंगे आपके साइनस।
<laughs> ओके नाइस, हाँ नाइस।
अच्छा, और ये है,
सुने, अगर कभी ये अगर आपके घर में पेपर ना हो तो ये आप ऑमलेट पे डाल सकते हैं या किसी चीज़ के ऊपर।
हम्म, पता नहीं इसमें क्या क्या है, मैंने इसकी सही तरह इंग्रेडिएंट्स नहीं पढ़े हैं, बट मैं आपको ज़रूर ईमेल कर दूँगी।
हाँ हाँ, but have you have you tried tasting it?
<laughs> No please, thankfully अभी तक इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं पड़ी है मुझे, क्योंकि मैंने किक बॉक्सिंग भी सीखी हुई है, तो पहले तो मेरे हाथ पाँव चलते हैं।
No no no, ah okay,
हाँ, मैं उन लोगों में से नहीं हूँ जो चप्पल उठा के मारे, नहीं, लात आती है, लात आती है।
अच्छा, हाँ, डायरेक्टली, हाँ, flying kick, wow very nice.
और अगर नेगेटिव लोग हों आपके इर्द गिर्द और आप ऐसी जगह पे जा रहे हैं जहाँ पे लोगों ने आपको गॉसिप सुनानी है, एक दूसरे की बुराइयाँ करनी है, तो ऐसे करके ऐसे लगा लेंगे, लोगों को लगेगा आप कोई इंटरेस्टिंग चीज़ सुन रहे हैं और आप यूँ नॉट करते रहें बस, तो बातें नहीं करते।
हाँ हाँ हाँ, नहीं लेकिन कभी कभी ज़ाल इस तरह के भी लोग होते हैं जो आपके कान से खींच लेते हैं, मेरी बात सुनो उनके।
और फिर उनको मैं ऐसी डेथ स्टेयर देती हूँ, बस वो फिर मेरा मेस इस्तेमाल होगा यहाँ पे।
हाँ हाँ, उन्हीं पे चाहे, हाँ हाँ, क्योंकि ये एक इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि काफ़ी दफ़ा मुझे ऐसा लगता है कि हमारे इर्द गिर्द नेगेटिविटी इतनी है, and you know to just to cut off from all that आपको इस तरह के हेडफोन्स की ज़रूरत पड़ती है, just to, हाँ you need to.
हम्म, ओह, आपने मुझे डरा दिया पहले करने के बाद, सॉरी आपने मुझे डरा दिया। बिल्कुल, you you need to, आप अपनी सैनिटी को मेंटेन रखने के लिए, हमारे जो काम है इसमें बहुत सारे लोग होते हैं, सो you can't, अपने आप को कंटेन करना बहुत ज़रूरी है।
ज़बरदस्त, हाँ ज़बरदस्त। तो ये ज़ाले के बैग में तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें अभी ज़ाले ने हमारे साथ शेयर की। हमें तो लग रहा था कोई लिप ग्लॉस, कोई मस्कारा, कोई, अच्छा वो भी है,
वो भी है, क्या लगता है आपको?
हाँ सॉरी मुझे कुछ गलत लग रहा था।
लिप बाम भी है मेरे पास, बट वो क्यों दिखाऊं मैं, ये वाली चीज़ दिखानी।
It's time for a very short break, ladies and gentlemen. Don't go anywhere. आप देख रहे हैं द Morning Star. ब्रेक के बाद हम ज़ाले के साथ खेलेंगे द रैपिड फायर राउंड और जानेंगे ज़ाले को और करीब से। Don't go anywhere, we'll be right back. Welcome back ladies and gentlemen, you are watching the Morning Star. काश मैं आप लोगों से वो कॉन्वर्सेशन शेयर कर सकता जो हम लोग ब्रेक के दौरान करते हैं। <laughs> They are quite interesting, है ना?
या बट वो बहुत डेंजरस है, बहुत बहुत सारे लोग, सेंसरशिप, सीधा सीधा हम चला चाहते हैं कि हमारा शो चलता रहे,
मुझे ऐसा लग, हाँ वो कुछ कुछ वजूहात की बिना पे हाँ सेंसर हो जाएंगे, चलता रहे, लेकिन टीम तो सुन ही रही होती है उसमें।
टीम ने टीम ने थोड़ी लीक करना है, इतना बोर हो चुके हैं टीम हमसे, ओवर सेंसिटाइज हो गए कि वो क्या बोल रहे हैं, कुछ बोल रहे हैं, अच्छा
हाँ टीम क्यों ये अब चुप चुप हो जाओ यार। हाँ चलिए अच्छा ज़ाले, we are starting with rapid fire round. लेकिन आप लोगों ने बहुत सारे शोज में देखा होगा कि रैपिड फायर राउंड खेलने के बाद सेलिब्रिटीज़ के जो ताल्लुकात हैं इंडस्ट्री में और लोगों से ख़राब हो जाते हैं। हमने we have made sure कि हमारे शो में ऐसा कुछ ना हो। ये राउंड सिर्फ इसलिए है कि आप अपने फेवरेट सेलिब्रिटी को और करीब से जान सकें, उनकी जो हैबिट्स हैं या उनके जो लाइक्स डिसलाइक्स हैं वो आपको पता चल सके, या उनकी जो विश लिस्ट पे अगली क्या चीज़ें वो पता चल सके। ज़ाले, you don't have to get into any disclaimers, ठीक है, आपको कोई डिटेल्ड आंसर नहीं देने, rapid, have to be quick, ठीक है।
Okay, rapid.
One thing that happened last year you like to forget about, कि कुछ ऐसा जो पिछले साल हुआ जो भूल जाना चाहती हूँ।
पिछला साल पूरा का पूरा पूरा का पूरा ऐसा ही था कि मैं भूल जाना चाहती हूँ। I think मैं भूल भी गई हूँ क्योंकि मुझे लगता है मैं अभी ट्वेंटी ट्वेंटी वन में बैठी हूँ और ये ट्वेंटी, एक तो इतना माउथफुल है, बीस बाईस है, बीस बाईस है, that's easier.
हाँ, बीस बाईस है, this is twenty twenty two. अच्छा, one thing on your wish list जो अब करना है, मतलब ये मैंने ठान लिया अब मैंने ये करना है, विश लिस्ट पे क्या है नेक्स्ट
I think अपने मुझे अब अप्रिसिएशन अपने फ़न को लेके मिलनी चाहिए, लाइक अवार्ड की सूरत में।
अवार्ड की सूरत में?
Yes, anything could be.
Some performance, okay great. One thing that you would want to change about yourself, यार ये बदलना चाहती हूँ बस अब बहुत हो गया, कोई एक ऐसी आदत, एनी हैबिट, जल्दी सोना, दे, anything, could be anything.
Impatience, impatience.
You are impatient,
I am in certain areas, yes, बहुत ज़्यादा।
अच्छा, बेचैनी है। हम्म। सबसे बड़ा खौफ,
Losing a loved one. I I can't, I mean I lost my dad, um, और um, कुछ मेरी ज़िंदगी से बहुत इंपॉर्टेंट लोग गए हैं, वो सबसे बड़ा मेरा फियर है, you know, कि मैं चाहती हूँ कि मैं अपने सारे लव वन से पहले चली जाऊँ दुनिया से।
बट वो भी कितना जुल्म होगा on your loved ones.
I don't care, I am being selfish,
हाँ, you are being selfish, ये मेरे ख्याल से हाँ, ये बड़ी एक सेल्फिश थॉट है कि नहीं यार हम ना फेस करें और लोग फेस कर लें, हाँ बट नो।
sorry, I don't care. Yes,
अच्छा, the best thing about being a mother,
being a mother, oh my God, the entire uh, emotion, feeling, how do you feel being a dad? I think मोहब्बत का आपको उससे पहले पता ही नहीं होता।
पता ही नहीं होता, बिल्कुल सही बात है,
मेरी बेटी के साथ जब मुझे मोहब्बत शुरू हुई, क्योंकि शुरू में नहीं हो जाती आपको, ये सब झूठ बोलते हैं कि बच्चे को देखते ही मोहब्बत हो जाती, नहीं होती जब तक वो इंसान नहीं बन जाता है ना, जब तक रिएक्शन नहीं आ रहा होता आपको।
बिल्कुल सही बात है।
और जब वो होना शुरू हुआ तो मेरी अम्मा से मेरा ये सवाल था, आप मेरे लिए ये फील करती हैं?
I swear to God Zale, you know when I get to interact with my son, तो मुझे ये एहसास होता है कि ये फील करते मेरे माँ बाप मेरे लिए, और वो मेरी, और फिर मुझे अपने पे इतना गुस्सा आता है कभी कभी हम लोग इतने अनरीजनेबल होते हैं अपने पेरेंट्स के साथ।
सोचें, तब आपको एहसास होता है उनका। एब्सोल्युटली।
सोचे ज़ाले को शुरू में कह रहा हूँ कि ज़्यादा लंबे आंसर नहीं देना, खुद बोले जा रहा क्रेजी।
<laughs> कोई नहीं, कोई नहीं।
अच्छा, एक खाना जो मैं कभी नहीं खाऊंगी, one food that I will never eat.
यार ओरिएंटल्स की जितनी डेलिकेसीज है ना, ओरिएंटल से मेरी मुराद Japanese, Chinese, Thai, whatever, dung beetle खाते हैं, लाइव मंकी ब्रेन खा, कांट, देसी देसी फूड।
हम्म हाँ, frog legs, frog legs, no, हाँ हाँ, alligators, snakes, हाँ स्नेक्स वैसे ही जिंदगी में।
हाँ yes no, वो तो वो तो फ्रेंच हो जाता है, snails and frog legs, I no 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 नो. गाय, भैंस, मुर्गी, मैं बहुत खुश हूँ उसमें, मुझे बटेर भी नहीं खाए जाते मुझसे।
ओके। अच्छा, एक trend which I never follow, any fashion trend.
I don't I don't follow trends. I follow my own comfort, I follow my body type, which I will always sell, tell everyone else to also do. कि अगर फटी हुई जीन्स किसी ने पहनी है और वो बहुत ट्रेंडिंग है तो ज़रूरी नहीं है कि आप पहने वो।
अच्छा, मेरी छोटी बहन जायला की सबसे इरिटेटिंग आदत।
एक पता नहीं है।
हाँ
<laughs> सबसे पहले तो मेरी छोटी बहन है, <laughs> वो पूरी ज़िंदगी छोटी रहेगी असफर, छोटे हमेशा छोटे रहते हैं।
हाँ
और फिर जायला की कॉन्वर्सेशन में कोई एक्सक्लेमेशन मार्क्स नहीं होते, मार्क्स नहीं होते। उससे बात करो ना तो वो फ़ोन पे चबर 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 लगी हुई है, ठीक है, हाँ जायला, हाँ हाँ अच्छा, उसको पता भी नहीं होगा आप सुन रहे हैं नहीं सुन रहे हैं, उसने बस बोलना है।
हम्म अच्छा, अनाया, अनाया जो आपकी बेटी है उनकी और आपके जो हस्बैंड है आमिर, उन दोनों की एक एक इरिटेटिंग हैबिट
स्पील। अनाया की तो बेचारी की कोई, मैंने पता नहीं क्या मतलब, I am blessed, I am blessed, बिल्कुल शैतान नहीं है वो, मैं तो बहुत शैतान थी भी हूँ भी, आमिर भी।
पैदा किया है, क्या खा के मैंने बच्चा। हाँ
आ, आमिर की इरिटेटिंग हैबिट क्या है? Aamir is a workaholic and इतना ज़्यादा वो परफेक्शनिस्ट हो जाता है कि he irritates the living bejesus off me and I am too.
hmm
So मैं ना उसको अपने काम में इंटरफेयर नहीं करने देती, लेकिन फिर भी वो गुस्सा हूँ।
हम्म
सो मुझे ये उसकी बात इरिटेटिंग लगती है।
हाँ। आमिर का क्या स्टार है?
पाइसिस, और पाइसिस और जेमिनाई की बहुत बनती है, सेट बनती है।
ओह हाँ हाँ हम्म। अच्छा, one person who is always on your speed dial, कि कोई आयशा तूर।
तूर, आयशा तूर, always, Yes.
हाँ, you guys are very close friends. अच्छा, कभी आयशा तूर से लड़ाई हुई है?
हाँ अब भी हुई थी <laughs> पिछले हफ्ते।
हाँ। अच्छा, ज़्यादातर आयशा तूर से किस किस क्योंकि मैं आयशा तूर के साथ एक सोप कर चुका हूँ हंड्रेड एपिसोड्स का, मेरी बड़ी अच्छी आयशा से है, पर मुझे लगता है very peace loving and very easy going.
हाँ। ओह, she is, she is.
हाँ, तो लड़ाई, लेकिन दोस्तों की ऑफ कोर्स केमिस्ट्री अलग होती है।
यार डिफरेंट सर्कमस्टांसेस में डिफरेंट बातें एक दूसरे को कह जाते हैं, और मैं जनरली जो है वो पीस लविंग हूँ, मेरा कन्फ्रंटेशंस नहीं होते लोगों के साथ, बट कभी कभार मुझे लगता है कि अपने दोस्तों को आपको बताना चाहिए, वो भी मुझे बताती है, ऐसा नहीं है ये डांट डांट पड़ती है, हम एक दूसरे को डांटते ज़्यादा हैं, लड़ाई कम करते हैं।
हाँ, ओके ना कि तुमने ये गलत किया था। हाँ हाँ। अच्छा, कोई एक ऐसी जगह जो अभी तक मैंने नहीं विजिट की हो, वो करनी है,
स्पेन, स्पेन एंड ग्रीस।
वो वाई?
यार um, मेरा I been an art appreciator, I been an art student, and ये वो वाली जगहें हैं जहाँ पे कल्चरल हेरिटेज इनका बहुत स्ट्रॉन्ग है।
hmm
सो टर्की मेरी लिस्ट, टर्की कह रही हूँ, टर्की भी और इटली मेरी लिस्ट से जो है वो टेक ऑफ हो गया, ग्रीस और स्पेन रह गए।
है अभी, और वहाँ पे लोग भी हॉट होते हैं वैसे।
टर्की में भी होता है, मेरा मियाँ वहीं गया हुआ है। It's a sea of beautiful people.
<laughs> It is It is undoubtedly. अच्छा ज़ाले, जैसे कि हम लोग जानते हैं, this my last question, कि ज़िंदगी एक जर्नी है और इस जर्नी में बहुत सारे अच्छे बुरे लोग आपकी ज़िंदगी में आते हैं, कुछ बड़े इंटरेस्टिंग दोस्त आते हैं, वो चले जाते हैं, कुछ इस तरह के भी दोस्त होते हैं, जिस तरह मेरी एक बड़ी एक क्लोज फ्रेंड है एनी, है ना, Annie has moved to Dubai now and I hardly get to see her, माशाल्लाह she is married and all.
Yes,
तो मुझे बड़े अरसा हो जाता है कि इतने दिन से बात नहीं होती।
माशाल्लाह माशाल्लाह,
तो इस तरह के कभी कोई दोस्त होते हैं, कोई रिलेशनशिप्स होते हैं जो आते हैं ज़िंदगी से चले जाते हैं। कोई एक ऐसा गाना which you would want to dedicate to all these people in your life, जो हर वक्त होता है कि यार ये गाना फिट बैठ।
yes ना, मैं बहुत गाती हूँ ये गाना, मैं बहुत गाती हूँ और आई थिंक ये सारी रिलेशनशिप्स पे फिट बैठेगा, चाहे आपके दोस्त हों या आपकी पास्ट रिलेशनशिप्स हों, exes Exes हों, um, या आप आपके रिलेशनशिप विथ वर्क भी हो।
हाँ, हम्म हम्म exes, exes as they call it, exes.
You know, कभी कभार आपकी ऐसी चीज़ें होती हैं जो आपने अपना ज़ुमरा चेंज करना होता है काम का।
Okay, हाँ,
सो, ये सारी वो एहसासात और महसूसमेंट्स को मद्देनज़र रखते हुए ये गाना है। एंड
ये गाना गाने से पहले I would like to thank my entire audience. Thank you so much guys for watching the Morning Star. I am sure आज के दिन आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आया होगा। We are signing off with this beautiful song from Zhalay. Over to you, Zhalay. We'll catch you tomorrow with another very interesting show. So stay tuned. Zhalay.
hello hello mic, हाँ। सो, ये गाना मैं स्ट्रिंग्स को भी डेडिकेट करना चाहूँगी because uh, उन्होंने हाल ही में ब्रेकअप uh, किया है, लेकिन हमारे दिलों में वो उसी तरीके से जुड़े हुए हैं और इस गाने के थ्रू जुड़े हुए हैं। So this is for you. कहानी मोहब्बत की है मुख्तसर, गया दिल से फिर वो ना आया इधर, कहीं कोई था मेरी राहों का एक हमसफर, कर गया दिल का वो सोना नगर, कोई रास्ता ना कोई डगर, उसे ढूंढूं कहाँ उसे पाऊं कहाँ, आज मैं हूँ यहाँ वो कहाँ। कहानी मोहब्बत की है मुख्तसर, गया दिल से फिर वो ना आया इधर, कभी कोई था मेरी राहों का एक हमसफर, कर गया दिल का वो सूना नगर, कोई रास्ता ना कोई डगर, उसे ढूंढूं कहाँ उसे पाऊं कहाँ, आज मैं हूँ यहाँ वो कहाँ।
नीले आसमां पे बादल छा रहे हैं, पंछी अपने घर को वापस जा रहे हैं। उसे ढूंढूं कहाँ, उसे पाऊं कहाँ, आज मैं हूँ यहाँ वो कहाँ। कहानी मोहब्बत की है मुख्तसर, गया दिल से फिर वो ना आया इधर। कभी कोई था मेरी राहों का एक हमसफर, कर गया दिल का वो सूना नगर, कोई रास्ता ना कोई डगर। उसे ढूंढूं कहाँ, उसे पाऊं कहाँ, आज मैं हूँ यहाँ वो कहाँ। आज मैं हूँ यहाँ वो कहाँ, आज मैं हूँ यहाँ।